हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का ballast COACHING CLASSES में। BALLAST COACHING CLASSES की तरफ से 2023 की प्रश्न बैंक की सीरीज दी जा रही है mp board वालों की। hindi medium english medium दोनों दिया जा रहा है और ये 10वीं क्लास और 12वीं क्लास के लिए, तो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के लिए और hindi medium english medium दिया जा रहा है, जिसमें टेंथ क्लास का hindi medium सारा कुछ हम कवर कर चुके हैं। अब हम ट्वेल्थ क्लास को देख रहे हैं, ठीक है। तो इसमें ट्वेल्थ क्लास का हम क्या देख रहे हैं, हिंदी सब्जेक्ट देख रहे हैं। इसको अगर हम आगे की तरफ लेकर के जाएंगे तो आपको क्या करना है, गूगल के ऊपर जाकर के BALLAST COACHING CLASSES search करना है। जैसे ही आप सर्च करोगे तो जो आपकी पहली लिंक होगी उस पर आप क्लिक करोगे तो इस वेबसाइट पे आ जाओगे और जो भी आपको स्टडी मटेरियल चाहिए नाइन्थ क्लास का, टेंथ का, इलेवंथ का, ट्वेल्थ का, वो इसी के ऊपर मिलेगा। इसी वेबसाइट में आप देखोगे तो ये, अ, ट्वेल्थ जो हिंदी लिखा हुआ है उसके ऊपर आप क्लिक करोगे और आप स्टडी मटेरियल के ऊपर जाओगे तो वहाँ से आपको ट्वेल्थ क्लास का हिंदी का सारा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। एनसीईआरटी की बुक वगैरह, लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर वगैरह और टॉपर्स की कॉपी और, अ, ये जो पीडीएफ मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये भी मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें आपको वहीं से मिल जाएंगी। और आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, तो टेलीग्राम की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी होगी या फिर वेबसाइट से जा करके ले सकते हो, उसके ऊपर भी ये सारी पीडीएफ मिल जाएंगी। नेक्स्ट है हमारा, आ, ये यूट्यूब चैनल है BALLAST COACHING CLASSES, इसको आपको सब्सक्राइब कर लेना है। इसके ऊपर हमारे 10.9 के सब्सक्रिप्शन है, ठीक है। और अगर आप इसके प्लेलिस्ट में जाते हो तो इस प्लेलिस्ट में जाकर के आपको सारा कुछ मिल जाएगा। टेंथ question bank solution 2023 के ट्वेल्थ pariksha bodh और ये, अ, टेंथ pariksha bodh के ऐसे ही आपको ट्वेल्थ की परीक्षा बोध, ये question bank भी मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के 12वीं की pariksha bodh की ये सारी वीडियो देख सकते हो। उसके बाद में नेक्स्ट चलते हैं हम हमारे मेन कंटेंट के ऊपर। तो, अ, जो हमारा हिंदी का पेपर है वो 80 मार्क्स का होने वाला है, जिसमें से 32 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव आने वाले हैं। तो pariksha bodh में से 32 मार्क्स के ऑब्जेक्टिव के ऊपर हम क्या कर रहे हैं, फोकस कर रहे हैं। इकाई एक का हमारा है काव्यखंड आरोही भाग 2। पहला क्वेश्चन है सही विकल्प चुन करके लिखिए। और इसमें पहला क्वेश्चन है हालावाद के प्रवर्तक कवि है, तो इसके प्रवर्तक कवि कौन है, हरिवंश राय बच्चन। दूसरा है दिन जल्दी जल्दी ढलता है गीत बच्चन के किस काव्य संग्रह से लिया गया है, तो किससे लिया गया है, निशा निमंत्रण से। तीसरा है हरिवंश राय बच्चन का जन्म कब हुआ था, तो इनका जन्म कब हुआ था, तो 1907 में हुआ था। चौथा हरिवंश राय बच्चन का जन्म कहाँ हुआ था, तो इनका जन्म कहाँ हुआ था, इलाहाबाद में हुआ था। पांचवा हमारा आत्म परिचय कविता में कवि किसका भार लिए फिरता है, तो कवि किसका भार लिए फिरता है, जगजीवन का। छठवां है आत्म परिचय कविता में कवि जीवन में क्या लिए फिरता है, तो कवि जीवन में क्या लिए फिरता है, प्यार लिए फिरता है। सातवां आत्म परिचय कविता में कवि बच्चन किसका पान किया करता है, तो ये किसका पान किया करते हैं, तो इसका आंसर आ जाएगा स्नेह सुरा का। उसके बाद में आठवां है हमारा आत्म परिचय कविता में कवि अपने रोदन में क्या लिए फिरता है, तो कवि अपने रोदन में क्या लिए फिरता है, राग लिए फिरता है। उसके बाद में नाइन्थ है आत्म परिचय कविता में कवि स्वयं को दुनिया का एक क्या कह मानता है, तो क्या मानता है, तो इसका आंसर हो जाएगा हमें दीवाना।
उसके बाद में अगला है हमारा दसवां क्वेश्चन। इन सारे ऑब्जेक्टिव को, को आपको बार बार देखना है, जितनी बार आप ये वीडियो देखोगे उतने जल्दी ये आपको क्या हो जाएंगे, याद हो जाएंगे। ठीक है, तो आपको पूरा और बार बार देखना है। जब आपका एग्जाम वगैरह होते हैं जैसे terminal, half yearly, pre board या बोर्ड एग्जाम, तो उसके पहले तो आपको जरूर देख लेना है ताकि आपके सारे ऑब्जेक्टिव सही जाए। दसवां आत्म परिचय कविता में कवि कैसा संसार लिए फिरता है? तो कवि कैसा संसार लिए फिरता है? स्वप्नों का। ग्यारहवां है, हो ना जाए पथ में रात कहीं, सोच सोच कर जल्दी जल्दी कौन चलता है? तो ऐसा सोच सोच करके जल्दी कौन चलता है? पंथी जल्दी जल्दी चलता है। बारहवां है, किसका ध्यान करके चिड़ियों के परों में चंचलता आ जाती है? तो किसका ध्यान करके आ जाती है? तो अपने बच्चों का। तेरहवां, बच्चों की याद में आने पर चिड़िया क्या करती है? तो बच्चों की याद आने पर चिड़िया क्या करती है? तो वह जल्दी जल्दी चलने लगती है और उसके परों में क्या आ जाती है? चंचलता आ जाती है। ठीक है, तो इनमें से कोई नहीं। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा चौदहवां, दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में कवि हताश व दुखी क्यों है? तो कवि क्यों हताश या दुखी है? तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? तो ये आ जाएगा आ, इनमें से आ, कोई नहीं। उसके बाद में पंद्रहवां है, कवि आलोक धन्वा किस दशक के कवि हैं? तो कवि आलोक धन्वा किस दशक के कवि हैं? तो ये सातवें आठवें दशक के कवि हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा सोलहवां, तो सोलहवां कवि आलोक धन्वा की पहली कविता है, तो ये कौन सा है? जनता का आदमी। उसके बाद में अगला है हमारा सत्रहवां, सत्रहवां कवि आलोक धन्वा का एकमात्र कविता संग्रह है, तो इनका एकमात्र कविता संग्रह क्या है? तो ये दुनिया रोज बनती है। अठारहवां, छत से गिरने और बचने के बाद बच्चे बन जाते हैं, तो बच्चे क्या बन जाते हैं? तो निडर बन जाते हैं। उन्नीसवां है, पतंग कविता किसके लिए प्रसिद्ध है? तो जो पतंग कविता है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये बिंब विधान के लिए प्रसिद्ध है। बीसवां, पतंग उड़ाते बच्चे किसके सहारे स्वयं भी उड़ते हैं? तो ये किसके सहारे स्वयं उड़ते हैं? रंध्रों के सहारे स्वयं उड़ते हैं। नेक्स्ट है, सुनहले सूरज में कौन सा अलंकार है? तो इसके अंदर कौन सा अलंकार है? तो इसके अंदर अनुप्रास अलंकार है, क्योंकि इसमें सा वर्ड की क्या हो रही है? आवृत्ति हो रही है। उसके बाद में अगला है हमारा बाईस, तो बाईस है खरगोश की आंखों जैसा लाल में कौन सा अलंकार है? तो इसमें कौन सा अलंकार है? उपमा अलंकार है। तेईस है सबसे तेज बौछारों का माह होता है, तो कौन सा होता है? तो ये होता है भादो। चौबीस है सवेरे की तुलना की गई है, तो सवेरा की तुलना किसके साथ की गई है? खरगोश की आंखों से। पच्चीस है हमारा शरद आ, क्या चलाता हुआ आया? तो शरद क्या चलाता हुआ आया? तो साइकिल चलाता हुआ है। छब्बीस है चिड़िया अपने पंखों के सहारे उड़ती है और कविता किसके सहारे उड़ती है? तो कविता किसके सहारे उड़ती है? कल्पना के सहारे। सत्ताईस है कविता के पंख लगा उड़ने से क्या तात्पर्य है? तो इससे क्या तात्पर्य है? कल्पना करना। अट्ठाईस है कविता बिना मुरझाए सदियों तक महकती रहती है, इसका आशा है। तो इसका क्या आशा है? तो कविता कालजयी है, कविता का प्रभाव सदियों तक बना रहता है, कविता का सौंदर्य कभी समाप्त नहीं होता है, यानी उपरोक्त सभी। उसके बाद में उनतीस है, कविता के बहाने कविता में किन के साथ समानता व असमानता दर्शाई गई है? तो ये किसके साथ दर्शाई गई है? तो बच्चे, फूल और चिड़िया के साथ। उसके बाद में तीसवा है, किसकी चूड़ी मर गई? तो किसकी चूड़ी मर गई? तो बात की चूड़ी मर गई। उसके बाद में अगला है हमारा इकतीसवां, तो इकतीस है रघुवीर सहाय की कविता कैमरे में बंद अपाहिज उनके किस काव्य संग्रह से ली गई है? तो ये किससे ली गई है? तो ये ली गई है आ, लोग भूल गए। उसके बाद में अगला है बत्तीस, कैमरे के सामने लाया जाता है, तो कैमरे के सामने किसे लाया जाता है? एक अपाहिज को। तैंतीस है, हम समर्थ शक्तिमान है, ये कहाँ बोलेंगे? तो ये कहाँ बोलेंगे? दूरदर्शन पर। उसके बाद में अगला है हमारा चौंतीस, तो थर्टी फोर है, कवि के अनुसार प्रातःकालीन आकाश किसके आ, जी लगता है, लग रहा है? तो किसके जैसा लग रहा है? तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? थर्टी फोर का, तो ये लग रहा है नीले शंख जैसा। उसके बाद में पैंतीस है, उषा का जादू कब समाप्त होता है? तो उषा का जादू कब समाप्त होता है? सूर्योदय होने पर। छत्तीस है, कवि ने नीले जल में झिलमिलाती देह की तुलना किससे की है? तो किससे की है? इसका आंसर हो जाएगा हमारा भोर के नभ से। उसके बाद में सैंतीस है, शंख का रंग होता है, तो शंख का रंग कैसा होता है? तो नीला होता है। अड़तीस है, चौका लीपा जाता है, तो इसका आंसर क्या आएगा? तो ये राग से। उनचालीस है, कवि निराला की कविता बादल राग उनके किस संग्रह से लिया गया है? तो उनके किस संग्रह से लिया गया है? तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा अनामिका। उसके बाद में अगला है चालीसवां, तो चालीस है बादल राग कविता में कुल खंड है, तो इसके अंदर कुल कितने खंड हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा छः। इकतालीस है बादल राग कविता में गगन स्पर्शी स्पर्धा धीर धर गया है, तो इसका आंसर क्या आएगा फोर्टी वन का? तो ये हो जाएगा बादलों को। बयालीस है संसार के सभी लोग मुख्य रूप से किसके लिए आ, करते हैं? तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? फोर्टी टू किसके लिए करते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा पेट भरने के लिए। किसके लिए काम करते हैं? पेट भरने के लिए। तैतालीस हमारा तुलसीदास के अनुसार पेट की आग कौन बुझा सकता है? तो पेट की आग कौन बुझा सकता है? तो ये राम बुझा सकते हैं। चवालीस है तुलसीदास के अनुसार समाज में सभी को आ, किसका अभाव है? तो ये किसका है? इसका आंसर हो जाएगा हमारा आजीविका का। उसके बाद में अगला है हमारा पैंतालीस, आंगन में गोद में माँ किसको लिए खड़ी है? तो ये किसको लिए खड़ी है? इसका आंसर हो जाएगा हमारा अपने बच्चे को। नेक्स्ट हमारा फोर्टी सिक्स, तो फोर्टी सिक्स है घुटनों में लेकर माँ बच्चे को क्या करती है? तो क्या करती है?
तो ये कपड़े पहनाती है। नेक्स्ट है, छोटा मेरा खेत कविता का हिंदी में रूपांतरण किसने किया? तो ये किसने किया था? तो ये किया था भोला भाई पटेल ने। उसके बाद में नेक्स्ट है 48, आकाश में कौन उड़ रहे हैं? तो आकाश में कौन उड़ रहे हैं? तो ये बगुले उड़ रहे हैं। नेक्स्ट है 49, किसके अंकुर फूटते हैं? तो किसके अंकुर फूटते हैं? तो ये शब्द के। नेक्स्ट है 50, समन्वयवादी कवि कहा जाता है, तो ये किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है तुलसीदास जी को। उसके बाद में अगला है 51, फिराक गोरखपुरी का वास्तविक नाम है, तो फिराक गोरखपुरी का वास्तविक नाम क्या है? तो इनका है रघुपति सहाय। नेक्स्ट हमारा फिराक गोरखपुरी को किस कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त किया गया? तो ये किसके लिए किया गया? गुले नगमा। उसके बाद में नेक्स्ट है 53, जन्म से ही वे अपने साथ लाते हैं, कपास में कपास शब्द से क्या अभिप्राय है? तो इससे क्या अभिप्राय है? तो ये कोमलता से। नेक्स्ट है 54 यानी चौवन, कवि कुंवर नारायण की कविता बात सीधी थी उनके किस काव्य संग्रह से ली गई है? तो ये किस काव्य संग्रह से ली गई है? तो ये कोई दूसरा नहीं। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा 55, रीतिकालीन कवि हैं, तो रीतिकालीन कवि कौन है? तो ये है भूषण। नेक्स्ट है 56 और लास्ट, हिंदी पद्य साहित्य को बांटा गया है, तो इसको कैसा बांटा गया है? चार कालों में बांटा गया है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा इसमें रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, और इसका पहला रिक्त स्थान है हमारा मैं मौजों पर मस्त बहा करता हूँ, तो इसका आंसर क्या आएगा? आ, मैं भव मौजों पर मस्त बहा करता हूँ। दूसरा है मैं मादकता लिए फिरता हूँ, तो इसका क्या आएगा? मैं मादकता निशेष लिए फिरता हूँ। तीसरा है मैं बना बना कितने जग रोग मिटा रोज मिटाता हूँ, मैं अलंकार है, तो इसके अंदर हमारा कौन सा है? पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। चौथा है कभी बच्चन का ध्यान नहीं करते, तो ये किसका ध्यान नहीं करते? जग का ध्यान नहीं करते। पांचवा संसार कवि के को आ, गाना कहता है, तो किसको गाना कहता है संसार कवि के? तो रोने को गाना कहता है। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा छठवां, तो ये दुनिया की सबसे रंगीन और हल्की चीज़ है, तो सबसे रंगीन और हल्की चीज़ क्या है? पतंग है। उसके बाद में नेक्स्ट है सातवां, पतंग की पतली कमानी की बनी होती है, तो ये किसकी बनी होती है? बांस की लकड़ी की बनी होती है। आठवां, बच्चे को नरम बनाते हुए दौड़ते हैं, तो बच्चे को नरम बनाते हुए कौन? बच्चे को छतों को नरम बनाते हुए दौड़ते हैं। नाइन्थ, कविता के पंख लगा उड़ने के माने क्या जाने, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो चिड़िया हो जाएगा कि कविता के पंख लगा उड़ने के माने चिड़िया क्या जाने। नेक्स्ट हमारा दसवां, दसवां है बिना मुरझाए महकने के माने क्या जाने, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा फूल क्या जाने। ग्यारहवां है तुमने को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा। आपको होकर कैसा लगता है, तो आपको अपाहिज होकर कैसा लगता है, ये प्रश्न है। नेक्स्ट है तेरहवा, पर्दे पर दिखलाई जाएगी अपाहिज की बड़ी तस्वीर, तो इसमें क्या आएगा, कैसी अपाहिज की तस्वीर दिखाई जाएगी, रोता हुआ चेहरा। चौदहवा है, पर्दे पर की कीमत है, तो पर्दे पर किस की कीमत है, तो इसका आंसर आएगा वक्त की। नेक्स्ट है पंद्रह, प्रातः नभ नीले जैसा था, तो इसका आंसर क्या आएगा, नीले शंख जैसा था। सिक्सटीन है, लीपा हुआ चौका अभी पड़ गया, तो इसका आंसर क्या आएगा, कैसा पड़ गया, गीला पड़ गया। सत्रहवां है, सिर पर लाल पीसी गई थी, तो इसका आंसर क्या आएगा, सिर पर लाल क्या पीसी गई थी, केसर पीसी गई थी। अठारहवां, बादल राग कविता में सुखों को बताया गया है, तो सुखों को कैसा बताया गया है, स्थिर बताया गया है। उन्नीस है, होने पर निम्न वर्ग को सदैव लाभ होता है, तो क्या होने पर सदैव लाभ होता है, तो इसका आंसर आएगा क्रांति। उसके बाद में अगला है बीसवां, क्रांति रूपी बादलों का आवाहन अधीरता के साथ करता है, तो कौन करता है अधीरता के साथ, इसका आंसर आएगा कृषक। इक्कीस है, वेदों और पुराणों में कहा गया कि संकट के समय सभी पर कृपा करते हैं, तो संकट के समय पर प्रभु राम सभी पर कृपा करते हैं। बाईस है, तुलसीदास ने मैं सोने की बात कही है, तो इसका आंसर क्या है, तुलसीदास जी ने मस्जिद में सोने की बात कही है। उसके बाद में नेक्स्ट है, लक्ष्मण द्वारा छोड़ी गई शक्ति मूर्छित हो गई थी, तो इसका आंसर क्या है, किसके द्वारा छोड़ी गई से वो मूर्छित हो गए थे, तो इसका आंसर आएगा मेघनाथ द्वारा छोड़ी गई शक्ति से मूर्छित हो गए थे। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा चौबीस, तो चौबीस है, माँ बच्चों को हवा में देती है, तो माँ बच्चों को हवा में क्या देती है, तो इसका आंसर आएगा लोका देती है। नेक्स्ट है पच्चीस, बच्चा को पाने की जिद कर रहा है, तो बच्चा किसको पाने की जिद कर रहा है, चांद को पाने की जिद कर रहा है। छब्बीस है, कवि उमाशंकर जोशी ने कवि कर्म को के समान बताया, तो किसके समान बताया, कृषि कर्म के समान बताया। सत्ताईस है, खेत की तुलना से की गई है, तो खेत की तुलना किससे की गई है, कागज के पन्ने से। अट्ठाईस है, आकाश में पंक्तिबद्ध होकर उड़ रहे हैं, तो आकाश में पंक्तिबद्ध होकर के कौन उड़ रहे हैं, बगुले उड़ रहे हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है ट्वेंटी नाइन, तो ये भक्ति काल की प्रेम मार्गी शाखा के प्रमुख कवि हैं, तो इसके प्रमुख कवि कौन है, तो ये है जायसी। नेक्स्ट है तीस, नागार्जुन के कवि हैं, तो नागार्जुन किसके कवि हैं, आधुनिक काल के कवि हैं। उसके बाद में हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, तो ये सही जोड़ी बनाइए। और पहला है हमारा, मैं स्नेह स्वरा का पान किया करता हूँ, तो इसमें कौन सा, रूपक अलंकार। दूसरा है शीतल वाणी में आग लिए फिरता हूँ, तो ये क्या है, विरोधाभास अलंकार। तीसरा है जिसको सुनकर जग झूम झुके लहराए, तो इसका हमारा क्या हो जाएगा, इसमें क्या है, अनुप्रास अलंकार है। नेक्स्ट है दिन जल्दी जल्दी ढलता है, तो इसमें हमारा क्या है, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। और लास्ट है फूल हंसे कलियां मुस्काएं, तो इसमें हमारा क्या है, तो ये हमारा मानवीकरण अलंकार है। उसके बाद में अगला है हमारा दूसरा मैच द कॉलम, तो दूसरा है आत्म परिचय, तो ये जाकर के मिलेगा हरिवंश राय बच्चन को। तीस दूसरा है हमारा पतंग, तो पतंग जाएगा आलोक धनवा। कविता के बहाने, तो कविता के बहाने ये किसने लिखा है, कुंवर नारायण सिंह ने। नेक्स्ट है कैमरे में बंद अपाहिज, तो ये रघुवीर सहाय जी का है। और श्रृंगार काल, तो ये क्या है, रीति काल है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा आ, मस्ती का संदेश, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, हरिवंश राय बच्चन। दिन का पंथी, तो ये हो जाएगा दिन जल्दी जल्दी ढलता है। नेक्स्ट है दिशाएं, तो दिशाएं का क्या हो जाएगा, मृदंग। नेक्स्ट है हमारा चौथा कैमरे के सामने, तो इसका क्या हो जाएगा, अपाहिज। नेक्स्ट है कविता एक उड़ान है, तो ये हो जाएगा चिड़िया के बहाने। उसके बाद में अगला है हमारा पांच, तो ये है हमारा पांचवा गिरने से बचाता है, तो गिरने से कौन बचाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा रोमांचित शरीर। नेक्स्ट है पेंच को खोलने की बजाय, तो खोलने की बजाय क्या हो रहा है, बेतरह कसना। नेक्स्ट है तीसरा कविता एक खेल है, तो ये क्या है, बच्चों के बहाने। नेक्स्ट है अपाहिज की बेबसी का चित्रण, तो ये कहाँ दिखाया जाता है, दूरदर्शन पर। और उसके बाद में नेक्स्ट है भोर का नभ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, राख से लीपा हुआ चौका। और नेक्स्ट है हमारा छठवां, तो छठवां है सिल का रंग, तो ये किसको जाकर के मिलेगा, काला होता है। नेक्स्ट है विप्लव रव से, तो ये हमारा क्या है, दूसरे का हो जाएगा छोटे छोटा ही शोभा पाते हैं। नेक्स्ट है दस कंधर, तो दस कंधर हमारा किसको जाएगा, ये किसको कहते हैं, रावण को। नेक्स्ट है नीड, तो नीड का क्या हो जाएगा, घोंसला। और उसके बाद में बगुले के पंख, तो बगुले के पंख किधर जाएगा, उमाशंकर जोशी। उसके बाद में अगला है हमारा सातवां, तो सातवां है हमारा जीर्ण सीर्ण शरीर, तो ये हमारा किसको जाएगा, कृषक का होता है। नेक्स्ट है रुपाई क्षण की, तो ये हो जाएगा कटाई अनंत की। नेक्स्ट है झिलमिल दे, तो ये जाएगा नील जल में। चौथा है राम को चिंता थी, तो राम को किसकी चिंता थी, अपयश की। नेक्स्ट है राखी के लच्छे, तो ये क्या है, बिजली की चमक। उसके बाद में नेक्स्ट है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, तो ये कैसे थे, छायावाद कवि थे। हरिवंश राय बच्चन, तो ये कैसे थे, हालावाद कवि थे। नेक्स्ट हमारा तुलसीदास, तो ये क्या है, भक्ति काल के कवि थे। नेक्स्ट है आलोक धनवा, तो आलोक धनवा क्या है, नई कविता के कवि थे। उसके बाद में एक वाक्य में उत्तर दीजिए, तो इसका हमारा पहला क्वेश्चन है एक वाक्य में उत्तर दीजिए का।
ये हमारा बच्चे किसकी प्रत्याशा में होते हैं? तो बच्चे किसकी प्रत्याशा में होते हैं? तो बच्चों की प्रत्याशा यह जानने के लिए कि चिड़िया के पंखों में चंचलता कैसे भर जाती है। उसके बाद में नेक्स्ट है आ, कवि किसका पान करता है? तो कवि प्रेम रूपी मदिरा का पान करता है। तीसरा है भव सा, भव सागर में कौन सा अलंकार है? तो भव सागर में रूपक अलंकार है। चौथा है कवि किसका उन्माद क्या करता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कवि दीवानों के वेश लिए मस्ती का संदेश लिए फिरता है। पांचवा है कपास कौन लाता है? तो कपास बच्चे लाते हैं। छठवां है बच्चे निडरता के साथ किसके सामने आते हैं? तो निडर बच्चे निडरता के साथ सुनहरे सूरज के सामने आते हैं। सातवां है पतंगों के साथ साथ कौन उड़ रहा है? तो पतंगों के साथ साथ कौन उड़ रहा है? बच्चों की आशाएं उड़ रही हैं। आठवां है कविता का खिलना कौन नहीं जानता? तो कविता का खिलना कौन नहीं जानता? फूल नहीं जानता। नाइन्थ है कविता का उड़ना कौन नहीं जानता? तो कविता का उड़ना कौन नहीं जानता? चिड़िया नहीं जानती। दसवां है बात बाहर निकलने की बजाय कैसी हो गई? तो इसका हो जाएगा कविता के अनुसार बात बिल्कुल साधारण और सीधी थी, किंतु की भाषा के चक्कर में कैसी हो गई? फंस करके रह गई और कठिन बन गई। नेक्स्ट है पर्दे पर किसकी कीमत है? तो पर्दे पर किसकी? वक्त की कीमत है। बारहवां है अपाहिज क्या नहीं बता पाएगा? तो अपाहिज अपना दुख नहीं बता पाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा तेरहवां, तो तेरहवां है दूरदर्शन वाले कैमरे के सामने बैठे अपाहिज से बार बार प्रश्न क्यों पूछते हैं? तो दूरदर्शन वाले अपने कार्यक्रम की रोचकता बनाने के लिए अपाहिज से क्या करते हैं? बार बार प्रश्न पूछते हैं। नेक्स्ट है स्लेट पर क्या मलने की बात कही गई है? तो इसमें क्या कहा गया? स्लेट पर लाल खड़िया मिट्टी के बने हुए चाक को रगड़ दिया है। नेक्स्ट है पंद्रहवां, उषा का जादू कब टूटता है? तो उषा का जादू सूर्योदय के समय टूटता है। सोलहवां, कवि ने नील जल में झिलमिलाते देह की तुलना किससे की है? तो कवि ने नीले जल में झिलमिलाते हुए गौर वर्ण शरीर की तुलना भोर प्रातः काल के आकाश से की है। सत्रहवां है धनी वर्ग के लोग किसकी आशंका से भयभीत रहते हैं? तो किसकी रहते हैं? धन की चोरी होने की आशंका से। अठारहवां है विप्लव का वीर किसे कहा जाता है? तो विप्लव का वीर बादल को कहा जाता है। उन्नीस है जल सदैव किसमें से झलकता है? तो जल सदैव कीचड़ में भी छोटे छोटे कृष्ण कमल में हमेशा पानी गिरता रहता है। नेक्स्ट है बीसवां, लोग पेट की आग बुझाने के लिए किन किन तक को बेच देते हैं? तो पेट की आग बुझाने के लिए लोग धर्म अधर्म ऊंच नीच सभी प्रकार के कार्य करते हैं, मजबूरियों के कारण अपनी संतानों को भी बेच देते हैं। उसके बाद में अगला है ट्वेंटी वन, तो ये तुलसीदास स्वयं को क्या कहलवाना पसंद करते हैं? तो तुलसीदास स्वयं को क्या राम भक्त या श्री राम भक्त या दास या गुलाम कहलवाना पसंद करते हैं।
उसके बाद में अगला है बाईसवां, रावण ने किसके समक्ष हनुमान एवं अन्य वानर आदि की वीरता का वर्णन किया? तो रावण ने अपने भाई कुंभकर्ण के समक्ष हनुमान और अन्य वानर आदि की वीरता का वर्णन किया। तेईस से कवि ने दरिद्रता की तुलना किससे की है? तो तुलसीदास ने दरिद्रता की तुलना रावण से की है। नेक्स्ट है चौबीस, निर्मल जल में नहलाने के बाद माँ बच्चों को क्या करती है? तो माँ बच्चों को निर्मल जल में नहलाने के बाद उलझे हुए बालों को कंघी करती है। पच्चीस है, रक्षाबंधन की सुबह आसमान कैसा है? तो रक्षाबंधन की सुबह खुशी छाई हुई है, किंतु उसी समय आसमान में हल्की हल्की घटाएं छाई हुई हैं। नेक्स्ट है छब्बीस, छोटा मेरा खेत कविता में कवि ने किस खेत की बात की गई है? तो कवि ने कागज के पन्ने को क्या कहा गया है? छोटा खेत कहा। नेक्स्ट है सत्ताईस, कवि ने अपने खेत में कौन सा बीज बोया है? तो कवि ने अपने खेत में विचार का बीज बोया है। नेक्स्ट है अट्ठाईस, तो ये है रघुवीर सहाय अज्ञेय द्वारा संपादित किस सप्तक के कवि हैं? तो ये किसके कवि हैं? रघुवीर सहाय अज्ञेय द्वारा संपादित दूसरी सप्तक उन्नीस सौ इक्यावन के कवि हैं। नेक्स्ट है उनतीस, चांद का मुँह टेढ़ा है किस कवि की रचना है? तो ये किसकी है? गजानन माधव मुक्तिबोध की। तीसरा है आत्मजयी किसकी रचना है? तो आत्मजयी कुंवर नारायण की रचना है। इकतीस है राम की शक्ति पूजा कविता के रचनाकार कौन है? तो इसके कौन है? राम की निराला जी। बत्तीस है बादल राग कविता में अट्टालिका को क्या कहा गया है? तो इसमें क्या कहा गया है? अट्टालिका को आतंक पैदा करने वाले भवन को कहा गया है। तैतीस है तुलसीदास कृत कविता बलि किस भाषा में लिखी गई है? तो ये किस में लिखी गई है? ब्रज भाषा में। चौंतीस है कुंवर नारायण की रचना कविता के बहाने उनके किस काव्य संग्रह से ली गई है? तो ये किस काव्य संग्रह से ली गई है? आ, इन दिनों। कुंवर नारायण की रचना कविता के बहाने उनके इन दिनों काव्य संग्रह से ली गई है। पैंतीस है तुलसीदास अपने किस रूप पर गर्व करते हैं? तो स्वयं को राम भक्त कहलाने पर गर्व अनुभव करते हैं। छत्तीस है तुलसीदास जी ने रावण की तुलना किससे की है? तो रावण की तुलना दरिद्रता से की है। नेक्स्ट है थर्टी सेवन, बच्चा माँ को की गोद में किसी आ, कैसी प्रतिक्रिया करता है? तो ये बच्चा माँ बच्चे को अपनी गोद में लेकर हाथों पर रखकर झुलाती है, इस क्रिया से बच्चा खिलखिलाकर हंसने लगता है। उसके बाद में अगला है थर्टी एट, तो ये है दिवाली के दिन माता बच्चे के लिए क्या लेकर आती है? तो दिवाली के दिन माता बच्चों के लिए चीनी मिट्टी के जगमगाते खिलौने लेकर आती है। नेक्स्ट है थर्टी नाइन, रस की पुतली किसे कहा गया है? तो रस की पुतली किसे कहा गया है? तो ये राखी बांधने वाली बहन को कहा गया है। चालीस है हिंदी साहित्य के आधुनिक काल के जनक का नाम लिखिए। तो ये कौन है? हरिवंश सॉरी भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना गया है। नेक्स्ट है इकतालीस, कठिन गद्य का प्रेत किसे कहा गया है? तो कठिन गद्य का प्रेत केशवदास को कहा गया है। उसके बाद में अगला है आ, हमारा नेक्स्ट टॉपिक पे हम चलते हैं। तो नेक्स्ट हमारा सत्य सत्य लिखिए, पांचवा। तो ये है हमारा पहला, हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा दो खंडों में है तो ये कैसी है? असत्य है। नेक्स्ट हरिवंश राय बच्चन का निधन मुंबई में 2003 में हुआ था तो ये कैसा सत्य है। तीसरा है प्रवासी की डायरी बच्चन की आत्मकथा है तो ये क्या है? असत्य है। नेक्स्ट है, मधुशाला बच्चन की प्रसिद्ध कृति है तो ये क्या है? सत्य है। पांचवा है, बच्चन प्रत्याशा में नीडों से झांक रहे हैं तो ये क्या है? सत्य है। छठवां है, कभी बच्चन मंत्री का वेश लिए फिरते हैं तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? पांचवें का सॉरी छठवें का यह सत्य हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा सातवां तो सातवां है, शरद ऋतु पुलों को पार करती हुई आई है तो ये कैसा है? सत्य है। नेक्स्ट है हमारा आठवां, बच्चे जन्म से ही अपने पास कपास लेकर आते हैं तो ये हमारा क्या हो जाएगा? सत्य है। नाइन्थ हमारा, बच्चे दिशाओं को डपली की तरह बजाते हैं तो ये भी कैसा सत्य है। उसके बाद में दसवां है, कविता एक खिलना है बच्चों के बहाने तो ये क्या है? असत्य है। ग्यारहवां, सीधी बात भाषा के चक्कर में टेढ़ी पड़ गई तो ये ग्यारहवां क्या हो जाएगा हमारा? सत्य है। उसके बाद में बारहवां है, कवि ने हार कर बात की कील की तरह ठोक दिया तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? असत्य है। नेक्स्ट है, एक बंद कमरे में एक भिखारी को लाया गया तो ये भी कैसा है हमारा? असत्य है। नेक्स्ट है हमारा फोर्टीन, चौदहवां, तो कार्यक्रम को रोचक बनाने के लिए कैमरे के सामने अपाहिज को रोने के लिए विवश किया जाता है तो ये क्या है? सत्य है। पंद्रहवां है, रघुवीर सहाय दूसरे सप्तक के कवि हैं तो ये क्या हो जाएगा? सत्य है। सोलहवां है, कैमरे के सामने बैठे अपाहिज के साथ साथ दर्शकों को भी रुलाने की कोशिश होती है तो ये भी क्या है? सत्य है। नेक्स्ट है सत्रह, प्रातः काल का आकाश नीले पानी जैसा था तो ये क्या हो जाएगा? असत्य हो जाएगा। नेक्स्ट है, चौके को राख से लीपा था तो ये क्या है? असत्य है। उसके बाद में नेक्स्ट है, सूर्योदय होने पर उषा का जादू टूटता है तो ये क्या है? सत्य है। नेक्स्ट है, अस्थिर सुख पर सदैव दुख की छाया छाई रहती है तो ये कैसा है? सत्य है। इक्कीस है, शैशव का सुकुमार शरीर रोग शोक में भी हंसता रहता है तो ये क्या है? सत्य है। बाईस है, दुख रूपी रावण धनिकों को दबोचता है तो ये क्या है? असत्य है। नेक्स्ट है तेईस, पेट भरने के लिए लोग ऊंचे नीचे नैतिक अनैतिक काम तक करने के लिए नहीं हिचकते तो ये क्या हो जाएगा? हमारा सत्य है। नेक्स्ट है चौबीस, लक्ष्मण जी के लिए संजीवनी बूटी लाने के लिए आ, अंगद गए थे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? असत्य है। नेक्स्ट है पच्चीस, तुलसीदास को लोकनायक कवि कहा जाता है तो ये क्या हो जाएगा इसका? सत्य है। नेक्स्ट है, दिवाली पर गुड़ के खिलौने खरीदने जाते हैं तो दिवाली पर गुड़ के खिलौने खरीदने जाते हैं तो ये क्या है? असत्य है। नेक्स्ट है सत्ताईस, बादल चांद के लिए ललचा रहा है तो ये क्या है? सत्य है। अट्ठाईस है, कविता सृजन के लिए शब्द रूपी बीज को कल्पना की खाद की आवश्यकता होती है, तो ये क्या है? सत्य है। उनतीस है, बगुले के पंख के लिए कविता में नभ के में पतंगें छाई हुई हैं, तो इसका आंसर क्या है? असत्य है। नेक्स्ट है तीसवा, आसमान में उड़ते बगुलों की पंक्ति कवि की आंखें चुराए लिए जा रही है, तो इसका क्या हो जाएगा? आ, ये कैसा है? सत्य है। इकतीस है, बच्चन प्रेम अवस्थी के कवि हैं, तो ये क्या हो जाएगा? सत्य है। बत्तीस है, कुंवर नारायण प्रगतिवादी रचनाकार हैं, तो ये कैसा है? सत्य है। तैंतीस है, तुलसीदास भक्तिकालीन सगुण काव्य धारा के कवि हैं, तो ये कैसा है? सत्य है। चौंतीस है, रामचरितमानस की रचना ब्रज भाषा में की गई है, तो ये कैसा है? असत्य है। पैंतीस है, जयशंकर प्रसाद छायावादी कवि हैं, तो ये कैसा है? सत्य है। छत्तीस है, लौकिक साहित्य आदिकाल की विशेषता उपलब्धि है, तो ये कैसा है? सत्य है। उसके बाद में नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, तो अगला टॉपिक है हमारा लघु उत्तरीय प्रश्न। तो ये question bank के लघु उत्तरीय प्रश्न अगर आप कमेंट करोगे तो हम आपको करके बता देंगे। अभी हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की तरफ चलते हैं, जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे उतने ही जल्दी ये वीडियो हम लेकर के आ जाएंगे। अगला है हमारा इकाई दो काव्य बोध। इसका पहला है सही विकल्प चुन करके लिखिए, जिसमें पहला क्वेश्चन है दसवां रस माना गया है, तो दसवां रस किसको कहते हैं? वात्सल्य रस को। दूसरा है उत्तेजना के मूल कारण को कहते हैं, तो इसे क्या कहते हैं? विभाव। तीसरा है किस रस को रसराज कहा गया है, तो किसको कहा गया है? श्रृंगार को। उसके बाद में चौथा है कौन सा रस हमारे मन में उत्साह का संचार करता है, तो कौन सा रस करता है? वीर रस। पांचवा है कौन सा भाव सुभुप्तावस्था में विद्यमान रहता है, तो ये कौन सा विद्यमान रहता है? तो स्थायी। छठवां है रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीता राम, उपर्युक्त पंक्ति में किस रस की अनुभूति होती है, तो इसमें किस रस की होती है? शांत रस की। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा सातवां, आतंकवादी नाम मात्र से उत्पन्न भय किसके अंतर्गत आएगा, तो ये किसके अंतर्गत आएगा, तो इसका हो जाएगा हमारा अनुभाव। आठवां हमारा माता की मृत्यु के वर्णन में कौन सा रस रहता है, तो इसमें कौन सा रस रहता है? करुण। नाइन्थ है रामचरितमानस में राम लक्ष्मण परशुराम संवाद में तुलसी ने किस रस का प्रयोग किया है, तो इसमें किस रस का किया है? वीर रस का। उसके बाद में नेक्स्ट है दसवां, हरिश्चंद्र नाटक में शमशान वर्णन में किस रस की अनुभूति होती है, तो किस रस की होती है, तो ये बीभत्स रस की। ग्यारहवां है महाकाव्य में जीवन का चित्रण होता है, तो ये कैसा होता है? समग्र चित्रण होता है। उसके बाद में अगला है हमारा बारहवां, तो बारहवां है खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है, तो खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है, तो ये है कामायनी। तेरहवां है पार्वती मंगल तथा पथिक है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ये खंडकाव्य है। चौदहवां है जिसमें जीवन की किसी एक घटना का वर्णन ही कहलाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, खंडकाव्य। उसके बाद में नेक्स्ट है पंद्रहवां, तो ऐसी पद बंद रचना जिसमें एक लघु यानी आख्यान कथा वर्णित होती है, जिसका जिसके छंदों में गेयता होती है, कहलाता है। तो इसका आंसर क्या आएगा, क्या कहलाता है? तो ये आ जाएगा आख्यान के गीत। सोलहवां है कबीर तुलसी एवं रहीम के नीति संबंधी दोहे उदाहरण है। तो इसका आंसर क्या आएगा? गेय मुक्तक। उसके बाद में नेक्स्ट है सत्रह, तो ये वक्रोक्ति काव्यस्थ जीवितम परिभाषा है। तो इसका आंसर क्या आएगा? तो ये आ जाएगा कुंतक। अठारहवां सर्वाधिक लोकप्रिय महाकाव्य है। तो सर्वाधिक लोकप्रिय महाकाव्य कौन सा है? रामचरित मानस। उन्नीस है काव्य की शोभा बढ़ाने वाले शब्द कहलाते हैं। तो इनको हम क्या कहते हैं? अलंकार। बीसवां है हमारा, जहाँ शब्द चयन द्वारा कथन में सौंदर्य आता है वहां होता है, तो वहां क्या होता है? शब्द अलंकार। इक्कीस है काव्य के अर्थ और भाव को चमत्कारपूर्ण बनाने वाले अलंकार कहलाते हैं। तो ऐसे अलंकारों को हम क्या कहते हैं? तो इनको हम अर्थालंकार कहते हैं। नेक्स्ट है बाईस नंबर का क्वेश्चन, लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वह स्वयं वीरता का अवतार में अलंकार है। तो इसमें हमारा कौन सा अलंकार है? संदेह अलंकार। तेईस है चंद के भरम होत मोद है कुमोदिन की को उदाहरण है। तो इसका उदाहरण क्या है हमारा? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा भ्रांति अलंकार। उसके बाद में चौबीसवां क्वेश्चन है, मोहब्बत एक मीठा जहर है, इस वाक्य में अलंकार है। तो इसमें हमारा कौन सा अलंकार है? विरोधाभास अलंकार है। पच्चीस है उपमेय के अंगों अथवा अवयवों का उपमान के अथवा अवयवों का आरोप कहलाता है। तो ये क्या कहलाता है? इसका आंसर हो जाएगा शार्ङ्ग रूपक। उसके बाद में अगला है हमारा छब्बीस, कविता के शाब्दिक अनुशासन को कहते हैं। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसका आंसर हो जाएगा छंद। सत्ताईस से छंद के प्रकार होते हैं। तो छंद के कितने प्रकार होते हैं? तो छंद के होते हैं दो प्रकार। अट्ठाईस है हमारा मात्रा की गणना के आधार पर जिस छंद की होती है उसे हम कहते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? मात्रिक छंद कहते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है उनतीस, तो उनतीस से कविता के प्रत्येक चरण में वर्ण होते हैं, तो कितने होते हैं? अट्ठाईस। उसके बाद में अगला है हमारा तीस, हिंदी काव्य में मुक्तक छंद के प्रवर्तक हैं, तो इनके प्रवर्तक कौन है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। उसके बाद में अगला है थर्टी वन, दुर्मिल में वर्णों की संख्या होती है, तो इसमें वर्णों की संख्या कितनी होती है? इसका आंसर हो जाएगा चौबीस। बत्तीस है दोहा छंद का उल्टा होता है, तो दोहा छंद का उल्टा क्या होता है? सोरठा। तैतीस है यति या छंद में अर्थ है, तो इसमें क्या है? विराम। उसके बाद में अगला है हमारा चौंतीस, उर्दू और फारसी की छंद शैली कहलाती है, तो ये क्या कहलाती है? गजल कहलाती है। पैंतीस है मात्रिक या छंद का उदाहरण है, तो इसका उदाहरण क्या है?
सोरठा। उसके बाद में अगला है हमारा छत्तीस, तो छत्तीस है माधुर्य काव्य गुण किस रसों में पाया जाता है? तो ये किस रसों में पाया जाता है? श्रृंगार रस में। सैंतीस है काव्य गुणों की संख्या कितनी मानी गई है? तो कितनी मानी गई है? तीन। अड़तीस है जिस काव्य गुण विशेष के कारण सहृदय का चित्त व्याप्त हो जाता है, अर्थात सहृदय के चित्त में अर्थ पूरे का पूरा रम जाता है, उसे कहते हैं। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? प्रसाद गुण कहते हैं। उसके बाद में अगला है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, और पहला है हमारा आचार्य भरत को काव्य की आत्मा माना जाता है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? इसका हो जाएगा रस को। आचार्य भरत को रस काव्य की आत्मा माना जाता है। दूसरा है आश्रय के चित्र में उत्पन्न होने वाली अस्थायी मनोविकारों को कहते हैं, तो इसको हम क्या कहते हैं? संचारी भाव कहते हैं। तीसरा है भाव पक्ष में प्रधान होता है, तो इसमें प्रधान क्या होता है? रस होता है। चौथा है संचारी भाव की संख्या मानी गई है, तो ये कितनी मानी गई है? तैतीस। पांचवा है स्थायी भाव की संख्या मानी गई है, तो ये कितनी मानी गई है? दस। छठवां प्रत्येक रस का एक नियत होता है, तो क्या होता है इसका? स्थायी भाव। सातवां है रस के प्रमुख भेद होते हैं, तो रस के प्रमुख भेद कितने होते हैं? दस। आठवां है रस के प्रमुख अंग होते हैं, तो इसके प्रमुख अंग कितने होते हैं? चार। फिर इसके बाद में नवा क्वेश्चन है बीभत्स रस का स्थायी भाव होता है, तो इसका स्थायी भाव क्या होता है? जुगुप्सा। दसवां है विभाव के प्रकार होते हैं, तो विभाव के कितने प्रकार होते हैं? तो इसका आंसर आ जाएगा तीन। ग्यारहवां है अनुभाव के भेद होते हैं, तो ये कितने होते हैं? दो। बारहवां है आश्रय की बाह्य शारीरिक चेष्टा कहलाती है, तो क्या कहलाती है? अनुभाव। तेरह है स्थायी भाव को जागृत करने वाले कारण कहलाते हैं, तो ये क्या कहलाते हैं? आलंबन। चौदह है क्रोध स्थायी भाव जागृत होकर रस के रूप में परिणित होता है, तो ये किसमें होता है? रौद्र के रूप में। पंद्रह है व्यंग्योक्ति को पढ़कर, देखकर अथवा सुनकर रस की निष्पत्ति होती है, तो किस रस की होती है? हास्य रस की। उसके बाद में अगला है हमारा सोलह, काव्य के भेद होते हैं, तो काव्य के कितने भेद होते हैं? तीन होते हैं। नेक्स्ट है सत्रह, रमणीयार्थ प्रतिपादक का शब्द काव्य ने कहा है, तो ये किसने कहा है? तो इसका आंसर हो जाएगा जगन्नाथ। अठारह खंड काव्य सर्गबद्ध होना आवश्यक माना जाता है, तो इसका आंसर क्या आएगा? सर्गबद्ध होना नहीं माना जाता। नेक्स्ट उन्नीस, कुरुक्षेत्र है, तो कुरुक्षेत्र क्या है? खंड काव्य है। बीस है महाकाव्य में सर्ग होते हैं, तो महाकाव्य में सर्ग कितने होते हैं? तो इसका आंसर आ जाएगा हमारा आठ।
नेक्स्ट इक्कीस, रामचरितमानस महाकाव्य का है तो इनका किसका है? तुलसीदास जी का। इसके बाद में नेक्स्ट है बाईस, मुक्तक काव्य होते हैं तो ये कितने हो, कैसे होते हैं? स्वतंत्र होते हैं। तेईस है मधुशाला काव्य है तो मधुशाला कैसा है? मुक्तक काव्य है। चौबीस है बिहारी सतसई रचना की है तो किसकी है? बिहारी की। पच्चीस है मुक्तक काव्य में प्रतीक का स्वतंत्र अर्थ होता है तो क्या होता है? इसका आंसर आ जाएगा हमारा छंद। नेक्स्ट है छब्बीस, सूरदास के पद कहलाते हैं तो सूरदास के पद क्या कहलाते हैं? मुक्तक कहलाते हैं। सत्ताईस के दो भेद महाकाव्य और खंड काव्य हैं तो किसके दो भेद हैं? प्रबंध काव्य के दो भेद हैं, महाकाव्य और खंड काव्य। नेक्स्ट अट्ठाईस, रागात्मकता की प्रधानता वाले मुक्तक को कहते हैं तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? गेय मुक्तक कहते हैं। उनतीस है शब्द और अर्थ की शोभा बढ़ाने वाले अलंकार, अलंकरण को कहते हैं तो क्या कहते हैं? अलंकार कहते हैं। तीसरा अलंकार में अनिश्चित या अनिश्चय की स्थिति बनती रहती है तो किस अलंकार में बनती रहती है? संदेह अलंकार में बनती रहती है। इकतीस है जहाँ कथन में शब्दगत और अर्थगत दोनों ही प्रकार का चमत्कार और सौंदर्य हो वहाँ होता है तो वहाँ क्या होता है? तो इसका आंसर आ जाएगा उभय अलंकार होता है। उसके बाद में अगला है बत्तीस, तो ये किसी विशेष समानता के कारण किसी दूसरी वस्तुओं का भ्रम हो जाए वहाँ होता है तो वहाँ पे क्या होता है? तो वहाँ पे भ्रांति अलंकार होता है। तैतीस है काव्य का शरीर कहा जाता है तो काव्य का शरीर किसे कहा जाता है? छंद को कहा जाता है। चौंतीस है उपमान की अपेक्षा उपमेय को काफी बड़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाता है वह कहलाता है, तो वह क्या कहलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा व्यतिरेक अलंकार। पैंतीस है छंद शास्त्र में पाद का अर्थ छंद का छंद का भाग होता है तो कौन सा भाग होता है? चतुर्थ भाग होता है। उसके बाद में अगला है छत्तीस, तो ये है एक छंद में से अधिक चरण हो सकते हैं तो किससे अधिक हो सकते हैं? चार से अधिक चरण हो सकते हैं। सैंतीस है सवैया के प्रत्येक चरण में सात भगज और दो गुरु होते हैं तो इसका आंसर क्या आएगा? तो ये आएगा मतंग्यंत। अड़तीस है वर्णों का एक गण होता है तो कितने वर्णों का एक गण होता है? तीन वर्णों का एक गण होता है। उनचालीस है छंद में ह्रस्व और लघु दीर्घ को, तो छंद में ह्रस्व को लघु कहते हैं और दीर्घ को क्या कहते हैं? गुरु कहते हैं। उसके बाद में अगला है हमारा चालीस, तो चालीस है सोरठा में मात्राएं होती हैं तो सोरठा में कितनी मात्राएं होती हैं? चौबीस। इकतालीस है मदगेंद में चर, चार चरण होते हैं, प्रत्येक चरण में वर्ण होते हैं तो कितने होते हैं? तेईस। बयालीस है जिनके चारों चरणों में समान मात्राएं हो कहलाता है तो क्या कहलाता है? तो ये सममात्रिक छंद कहलाता है। तैतालीस से बाईस से छब्बीस मात्रा वाले छंद को कहा जाता है तो इसको क्या कहा जाता है? तो इसको हम लोग बोलते हैं सवैया।
चवालीस है, शब्द के अर्थ का बोध कराने वाली शक्ति या व्यापार को कहते हैं, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? शब्द शक्ति कहते हैं। पैंतालीस है, शब्द शक्ति प्रकार की होती है, तो शब्द शक्ति कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है। नेक्स्ट है छियालीस, छियालीस है शब्द और अर्थ का साक्षात संबंध कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है अभिधा। सैतालीस है, जिस शब्द शक्ति से प्रचलित अर्थ का बोध ना होकर इससे संबंधित अन्य अर्थ का बोध हो उसे कहते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? लक्षणा कहते हैं। नेक्स्ट अड़तालीस, शब्द की जिस शक्ति से प्रचलित अर्थ एवं लक्षणार्थ से भिन्न किसी तीसरे अर्थ का बोध हो उसे कहते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? इसका आंसर आ जाएगा व्यंजना। उनपचास है, किसी शब्द का गुण या सूक्ष्म अर्थ शब्द शक्ति से प्रकट होता है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? लक्षण। पचास है, जो गुण काव्य में जोश और ओज उत्पन्न करता है वह कहलाता है, तो वह क्या कहलाता है? ओज गुण कहलाता है। नेक्स्ट है इक्यावन, तो इक्यावन है श्रृंगार शांत करुण रस में विशेष रूप से पाया जाता है, तो इसमें विशेष रूप से क्या पाया जाता है? तो इसमें माधुर्य गुण पाया जाता है। बावन है, हे प्रभु आनंद दाता ज्ञान हमको दीजिए में गुण है, तो इसमें कौन सा गुण है? तो इसका आंसर आ जाएगा प्रसाद। तिरपन है, मैं टा वर्ण का तथा संयुक्त वर्णों का अधिक प्रयोग किया गया है, तो किसमें किया गया है? ओज गुण में। चौवन है, रौद्र वीर और बीभत्स रसों में पाया जाता है, तो इनमें क्या पाया जाता है? तो इसका आंसर आएगा ओज गुण। पचपन है, काव्य में बिंब को माना जाता है, तो क्या माना जाता है? तो इसका आंसर आ जाएगा शब्द चित्र। इसके बाद में नेक्स्ट है छप्पन, तो ये है बिंब के भेद होते हैं, तो बिंब के कितने भेद होते हैं? तीन भेद होते हैं। सत्तावन है, विधान हिंदी साहित्य में कविता की है, तो इसकी क्या है? शैली है। नेक्स्ट अट्ठाईस, बिंब शब्द अंग्रेजी के का हिंदी रूपांतरण है, तो अंग्रेजी के किसका? इमेज का हिंदी रूपांतरण है। उनसाठ है, काव्य में कार्य के मूर्तिकरण के लिए सटीक होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बिंब योजना। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा साठ, तो ये पाश्चात्य काव्य शास्त्र में कविता का अनिवार्य अंग माना गया है। कौन सी कविता का? बिंब कविता का अनिवार्य अंग माना गया है। नेक्स्ट है सिक्सटी वन और लास्ट, उमाशंकर जोशी ने अपनी कविता बगुले के पंख में का सुंदर प्रयोग किया है, तो किसका? चाक्षुष बिंब का सुंदर प्रयोग किया है। इसके बाद में नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, तो अगला है हमारा मैच द कॉलम. तो मैच द कॉलम में पहला मैच द कॉलम है महाकाव्य, तो ये किसको जाकर के मिलेगा? कामायनी एक महाकाव्य है। खंड काव्य, तो पंचवटी ये क्या है? खंड काव्य है। फिर उसके बाद में आख्यानक गीतियां, तो ये क्या है? झांसी की रानी।
नेक्स्ट हमारा मुक्तक काव्य, तो ये है बिहारी सतसई। नेक्स्ट है रश्मि रथी, तो ये क्या है? रामधारी सिंह दिनकर। उसके बाद में दूसरा मैच द कॉलम है, तो ये है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, तो ये हमारा जाकर के मिलेगा अलंकार काव्य की आत्मा। उसके बाद में नेक्स्ट है हम उपमेय में उपमान का आरोप, तो ये हो जाएगा हमारा सांग रूप। नेक्स्ट है उपमेय को उपमान से श्रेष्ठ, तो इसका आंसर हो जाएगा व्यतिरेक अलंकार। नेक्स्ट है हमारा इसमें भ्रम दूर करना संभव नहीं, तो किसमें? भ्रांतिमान अलंकार में। नेक्स्ट है इसमें अनिश्चित की स्थिति बनी रहती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? संदेह अलंकार। नेक्स्ट तीसरा है हमारा छंद के प्रकार, तो छंद के कितने प्रकार होते हैं? तो इसका आंसर आ जाएगा दो प्रकार होते हैं। उसके बाद में अगला है हमारा दूसरा, तो दूसरा वर्ण की गणना वाला, तो वर्ण की गणना वाला क्या होता है? तो यह आ जाएगा वर्णिक छंद कहलाता है। उसके बाद में अगला है हमारा मात्राओं की गणना वाला छंद, तो ये हमारा क्या होता है? मात्रिक छंद होता है। उसके बाद में वर्ण, तो वर्ण कैसे होते हैं? दो होते हैं, या तो लघु या फिर दीर्घ। वर्ण के बोल, बोलने में लगा समय, तो ये किसके द्वारा होता है? जो समय लगता है मात्रा के द्वारा होता है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा, तो इसमें ये भी मैच द कॉलम है। तो पहला हमारा चारु चंद की चंचल किरणें खिल रही जलथल में, तो ये क्या है? माधुर्य गुण है। दूसरा बुंदेले हर बोलों के मुख हमने सुनी कहानी थी, तो ये हमारा क्या है? तो ये हो जाएगा प्रसाद गुण, नहीं ये ओज गुण हो जाएगा। नेक्स्ट है तीसरा, यही आता है इस मन में, छोड़ धन धाम जाकर मैं भी रहूं उसी वन में, तो इसका हमारा क्या हो जाएगा? तो ये है प्रसाद। नेक्स्ट है माधुर्य गुण, तो माधुर्य गुण हमारा क्या है? तो ये श्रृंगार रस है। नेक्स्ट है प्रसाद गुण, तो प्रसाद गुण हमारा क्या हो जाएगा? तो ये शांत रस है। और ओज गुण क्या है? वीर रस है। उसके बाद में अगला है एक शब्द वाक्य में उत्तर दीजिए। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, वात्सल्य रस को दसवें रस के रूप में स्थापित करने वाले कवि का क्या नाम है? तो क्या नाम है? सूरदास जी ने इसको दसवें रूप में लिया था। नेक्स्ट है शांत रस का स्थायी भाव क्या है? तो शांत रस का स्थायी भाव क्या है? निर्वेद। नेक्स्ट है एक ही स्थायी भाव के बीच बीच में परिस्थितियां अनेक भावों का संचार होता है, इन भावों को क्या कहते हैं? तो इन भावों को हम क्या कहते हैं? संचारी भाव कहते हैं। चौथा है अब मैं नाच्यो बहुत गोपाला में कौन सा रस है? तो इसमें कौन सा रस है? इसमें शांत रस है। पांचवा है रस क्या है? तो काव्य के पठन पाठन में प्राप्त आनंद को हम क्या कहते हैं? रस कहते हैं। छठवां है भयानक रस का स्थायी भाव क्या है? तो भयानक रस का स्थायी भाव क्या है? भय है। सातवां है अनुभाव के प्रकार बताइए। तो अनुभाव के प्रकार क्या क्या होते हैं? सात्विक, कायिक और मानसिक और आहार। इसके बाद में आठवां है संचारी भाव की संख्या कितनी मानी गई है? तो इसकी संचारी भाव की संख्या तैतीस मानी गई है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा नाइन, तो नाइन्थ है, प्रमुख संचारी भाव के नाम लिखिए। तो प्रमुख संचारी भाव कौन कौन से? स्वेद, लज्जा, गर्व, कांप, ग्लानि, स्मृति, पीड़ा, उन्माद, उत्सुकता, चिंता और जड़ता और चपलता। नेक्स्ट है दसवां, रस के अंगों के नाम लिखिए। तो जो रस होते हैं उनके अंग क्या होते हैं? भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। रस के कितने अंग होते हैं? चार। इसके बाद में अगला है हमारा ग्यारहवा, आधुनिक काल के दो महाकाव्य के नाम लिखिए। तो कामायनी और सांकेत या फिर पद्मावत। नेक्स्ट है बारहवां, खंड काव्य का एक उदाहरण दीजिए। तो खंड काव्य में पंचवटी या सुदामा चरित या फिर पथिक, पार्वती, मंगल, ये है। तेरह है, मुक्तक के काव्य का एक उदाहरण दीजिए। तो इसके कौन कौन से? मधुशाला, बिहारी, सतसई। नेक्स्ट है चौदह, प्रबंध काव्य के प्रकार लिखिए। तो इसके प्रकार कौन कौन से हैं? तो महाकाव्य और खंड काव्य। नेक्स्ट है पंद्रह, मुक्तक काव्य के प्रकार लिखिए। तो मुक्तक काव्य के कौन से? पाठ्य मुक्तक और गेय मुक्तक। नेक्स्ट है सोलह, विस्तृत कलेवर वाले काव्य को क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? काव्य को प्रबंध काव्य कहते हैं। नेक्स्ट है सत्रह, आधुनिक युग के गेय मुक्तक या प्रगीत कविता के नाम लिखिए। तो इसका क्या है? तो ये किन किन ने कहा? नागार्जुन, दुष्यंत कुमार और निराला जी। इसके बाद में नेक्स्ट है हमारा अठारह। तो अठारहवा क्वेश्चन है, मुक्तक काव्य से आप क्या समझते हैं? तो मुक्तक काव्य ऐसी रचना है जिसमें कथा नहीं होती तथा जिसके छंद अर्थ की दृष्टि से पूर्वापर के प्रसंगों से मुक्त होते हैं। इसमें प्रत्येक छंद अपने आप में स्वतंत्र और पूर्ण रहता है। उसके बाद में नेक्स्ट है उन्नीस, प्रबंध काव्य किसे कहते हैं? तो जब किसी काव्य में एक कथा का सूत्र विभिन्न छंदों के माध्यम से जुड़ा रहे तो वह प्रबंध काव्य कहलाता है। और इसमें कौन कौन से हैं? जैसे रामचरितमानस हो गया, पंचवटी हो गया। नेक्स्ट है बीस, जिस काव्य में छंदों का पूर्वापर संबंध ना हो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? मुक्तक काव्य कहते हैं। इक्कीस है, काव्य का सौंदर्य बढ़ाने वाले धर्म अलंकार कहलाते हैं, किसकी परिभाषा है? तो ये परिभाषा किसकी है? आचार्य विश्वनाथ की परिभाषा है। नेक्स्ट है बाईस, शब्द और अर्थ के आधार पर अलंकार के कितने प्रकार होते हैं? तो शब्द और अर्थ के आधार पर अलंकार के दो प्रकार होते हैं, एक होता है शब्द अलंकार और एक होता है अर्थालंकार। नेक्स्ट है तेईस, जहाँ काव्य की शोभा वृद्धि का आधार शब्द हो वहाँ कौन सा अलंकार होता है? तो वहाँ पे कौन सा होगा? शब्द अलंकार होगा। चौबीस है, जहाँ उपमेय और उपमान से श्रेष्ठ बताया जाए वहाँ कौन सा अलंकार होगा? तो वहाँ पे कौन सा होगा? व्यतिरेक अलंकार होगा। नेक्स्ट है पच्चीस, सारी बिच नारी है कि नारी बिच सारी है, किस अलंकार का उदाहरण है? तो ये किसका उदाहरण है? संदेह अलंकार का उदाहरण है। नेक्स्ट है छब्बीस, जान श्याम घन श्याम को नाच उठे वन मोर, किस अलंकार का उदाहरण है? तो ये किसका उदाहरण है? भ्रांतिमान अलंकार का उदाहरण है।
नेक्स्ट है सत्ताईस, तो सत्ताईस है कविता में रुकने और आगे बढ़ने के नियम को क्या कहते हैं? तो इसको क्या कहते हैं? कविता में रुकने और आगे बढ़ने के नियम को यति कहते हैं। उसके बाद में अगला है हमारा अट्ठाईस, तो ये छंद के प्रकार लिखिए। तो छंद के दो प्रकार होते हैं, एक होता है वर्णिक छंद और एक होता है मात्रिक छंद। उसके बाद में नेक्स्ट है दुर्मिल सवैया का दूसरा नाम क्या है? तो इसका दूसरा नाम क्या है? चंद्रकला है। नेक्स्ट है तीस, प्रत्येक पंक्ति में इकतीस वर्ण वाली रचना क्या कहलाती है? तो ये क्या कहलाती है? तो कवित्त कहलाती है। नेक्स्ट है थर्टी वन, इसमें चार पंक्तियां होती हैं, पहली, दूसरी और चौथी पंक्ति में तुक मिलाया जाता है, तीसरी पंक्ति स्वतंत्र होती है। यह उर्दू और फारसी की एक शैली है, क्या कहलाती है? तो यह क्या कहलाती है? रुबाइयाँ कहलाती है। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा बत्तीस, काव्य बिंब शब्दार्थ के माध्यम से कल्पना द्वारा निर्मित एक ऐसी मानस छवि है जिसके मूल में भाव की प्रेरणा रहती है। यह किसकी परिभाषा है? तो ये किसकी है? नागेंद्र की परिभाषा है। नेक्स्ट है तैतीस, बिंब के भेद के नाम बताइए। तो बिंब के भेद कौन कौन से होते हैं? इंद्रिय बिंब, काल्पनिक बिंब, प्रेरक अनुभूति के आधार पर। नेक्स्ट है चौंतीस, बिंब का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो बिंब एक अंग्रेजी भाषा जिसका वर्ड है इमेज, उसका शाब्दिक रूपांतरण है और इसका अर्थ क्या है? मूर्त रूप का प्रदान करना। नेक्स्ट है हमारा पैंतीस, बिंब का प्रयोग साहित्य में कब से हो रहा है? तो बिंब प्रयोग का साहित्य में शुरू से ही हो रहा है और ये इसको प्रवर्तक सुनहरों के आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी हैं। नेक्स्ट है छत्तीस, किस कवि की पहचान एक बिंब धर्मी कवि के रूप में है? तो किसकी है? अंग्रेजी कवि हैं टी ई होम। नेक्स्ट है सैंतीस, इंद्रिय बिंब के प्रकार लिखिए। तो इंद्रिय बिंब के प्रकार क्या है? चाक्षुष बिंब है, श्रव्य बिंब और उसके बाद में स्पर्श बिंब, प्रावत और अस्थवा बिंब। नेक्स्ट अड़तीस, प्रेरक अनुभूति के आधार पर बिंब के प्रकार बताइए। तो कौन कौन से होते हैं? सरल, मिश्रित और तत्कालिक, भावातीय और विकरणीय बिंब। उसके बाद में नेक्स्ट है थर्टी नाइन, शमशेर बहादुर सिंह की अप्रत्याशित सफलता के प्रमुख साधन क्या हैं? तो क्या है? उनकी कविता में जीवन के राग विराग के साथ साथ समकालीन सामाजिक राजनीतिक समस्याओं का चित्रण किया जाता है। ठीक है, तो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट इकाई के ऊपर। और ये जो इसके बाद में नेक्स्ट जो हमारे क्वेश्चन है वो है लघु त्रिप्रश्न। तो ये आप कमेंट करके बताओगे तो नेक्स्ट वीडियो में हम इनको एक्सप्लेन कर देंगे। आगे चलते हैं तो नेक्स्ट हमारा थर्ड, तीन, आरोप भाग दो, गद्य खंड। तो इसका हम लोग पहला क्वेश्चन देख रहे हैं और पहला क्वेश्चन है हमारा, भक्तिन पाठ लिखा गया है, तो ये कैसा लिखा गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा, ये क्या है? रेखा चित्र है। दूसरा है जिठौत का अर्थ है, तो जिठौत का अर्थ क्या होता है? जेठ का जो पुत्र होता है इसको हम क्या बोलते हैं? जिठौत। तीसरा है हमारा भक्तिन का वास्तविक नाम था, तो भक्तिन का वास्तविक नाम क्या था? तो लक्ष्मण था। चौथा है भक्तिन गले में पहनती थी, तो भक्तिन गले में क्या पहनती थी? कंठी माला पहनती थी। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा पांचवा क्वेश्चन। पांचवा है महादेवी वर्मा का जन्म वर्ष में हुआ, तो इनका जन्म कब हुआ? 1907 में हुआ। छठवां है यामा काव्य संग्रह है, तो ये किसका काव्य संग्रह है? तो ये हो जाएगा हमारा महादेवी वर्मा का। सातवां है बाजार दर्शन पाठ के लेखक हैं, तो इसके लेखक कौन है? तो ये है जैनेन्द्र कुमार। उसके बाद में नेक्स्ट है आठवां, तो आठवां परख उपन्यास के लेखक हैं, तो इसके लेखक कौन है? जैनेन्द्र कुमार। नाइन्थ है बाजार दर्शन पाठ है, तो ये कैसा पाठ है? निबंध है। दसवां है परचेजिंग पावर का अर्थ है, तो परचेजिंग पावर का अर्थ क्या है? खरीदने की शक्ति। उसके बाद में ग्यारहवां है बाजार का जादू चढ़ने का अर्थ है, तो बाजार का जादू चढ़ने का अर्थ क्या है? आकर्षण वस्तुएं। बारहवां है बाजार दर्शन पाठ का केंद्रीय भाव है, तो इसका केंद्रीय भाव क्या है? तो बाजारवाद। तेरहवां है काले मेघा पानी दे पाठ के लेखक हैं, तो इसके लेखक कौन है? धर्मवीर भारती। उसके बाद में नेक्स्ट है चौदहवें नंबर का क्वेश्चन यानी फोर्टीन, तो चौदहवां गुनाहों का देवता उपन्यास के लेखक हैं, तो इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं धर्मवीर भारती। पंद्रह है काले मेघा पानी दे पाठ है, तो ये कैसा पाठ है? तो ये एक संस्मरण है। सोलह है पखवाड़ा शब्द का अर्थ है, तो पखवाड़ा शब्द का अर्थ क्या है? तो पंद्रह दिन की अवधि को हम लोग क्या बोलते हैं? पखवाड़ा बोलते हैं। नेक्स्ट है सत्रह, तो ये लोक प्रचलित विश्वास और विज्ञान के द्वंद्व का चित्रण किस पाठ में? तो ये किस पाठ में? तो ये काले मेघा पानी दे। अठारह है द्वार द्वार पानी मांगने जाती है, तो द्वार द्वार पानी मांगने कौन जाती है? इंद्र सेना जाती है। उसके बाद में नेक्स्ट है नाइनटीन नंबर का क्वेश्चन, तो उन्नीस है पहलवान की ढोलक पाठ का लेखक है, तो इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं फणीश्वरनाथ रेणु। बीसवां है मैला आंचल उपन्यास के लेखक हैं, तो इसके लेखक कौन है? फणीश्वरनाथ रेणु। नेक्स्ट इक्कीस है पहलवान की ढोलक पाठ की विधा है, तो ये कौन सी विधा है? तो इसका आंसर है कहानी। बाईस है चिटगिरधा का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है दाव काटो। उसके बाद में तेईस है लुट्टन सिंह था, तो लुट्टन सिंह क्या था? तो ये एक पहलवान था। उसके बाद में नेक्स्ट है चौबीस, शेर के बच्चे का असल नाम था, तो शेर के बच्चे का असल नाम क्या था? तो चांद सिंह था। पच्चीस है सीरीज के फूल पाठ के लेखक हैं, तो सीरीज के फूल पाठ के लेखक कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। छब्बीस है बाणभट्ट की आत्मकथा उपन्यास के लेखक हैं, तो इसके लेखक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी। उसके बाद में नेक्स्ट है सत्ताईस, तो सत्ताईस है इक्षु का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या है? तो इसका है गन्ने का तना। अट्ठाईस है अशोक के फूल के रचयिता हैं, तो इसके रचयिता कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी। उनतीस है नीचे से ऊपर तक फूलों से लदा था, तो नीचे से ऊपर तक फूलों से कौन लदा था? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा सीरीज का पेड़। तीस है सीरीज के वृक्ष होते हैं, तो सीरीज के वृक्ष कैसे होते हैं? छायादार होते हैं। थर्टी फर्स्ट यानी इकतीस है हमारा, सीरीज के फूल को संस्कृति साहित्य में माना गया है, तो इसको क्या माना गया है? तो इसको अत्यंत कोमल माना गया है। बत्तीस से बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जन्म हुआ है, तो इनका जन्म कब हुआ? तो इसका आंसर आ जाएगा चौदह अप्रैल को। नेक्स्ट है थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन, तो ये है उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए अंबेडकर जी गए, तो वो कहाँ गए थे? तो इसका आंसर हो जाएगा अमेरिका। चौंतीस है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का आदर्श समाज निम्न में से आधारित है, तो ये किस पर आधारित है? तो इसका आंसर आ जाएगा समानता। उसके बाद में नेक्स्ट है पैंतीस, समता व भ्रातता का वास्तविक रूप क्या है? तो इसका वास्तविक रूप क्या है? तो ये नीति तंत्र। छत्तीस है दूध पानी के मिश्रण को डॉक्टर अंबेडकर ने माना है, तो इन्होंने क्या माना है? भाईचारा। सैंतीस है जाति प्रथा को दूसरा रूप कहा गया है, तो क्या कहा गया है? श्रम विभाजन को। उसके बाद में नेक्स्ट है अड़तीस, उत्पीड़न का अर्थ है, तो उत्पीड़न का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है शोषण। उनचालीस है समता व भ्रातृता वास्तविक रूप क्या है? तो ये इसका वास्तविक रूप क्या है? तो नीति तंत्र। चालीस है खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना है, तो इसकी प्रथम रचना क्या है? इंदुमती। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। इसका पहला क्वेश्चन है भक्तिन का कद था, तो कैसा था? छोटा था। दूसरा है भक्तिन पाठ के रचयिता है, तो इसके रचयिता कौन है? महादेवी वर्मा। तीसरा है जीवन के दूसरे परिच्छेद में अधिक है, तो क्या है? दुख है। नेक्स्ट है चौथा, रोटियां अच्छी सेकने के प्रयास में बहुत अधिक हो गई, तो ये कैसी हो गई? तो इसका आंसर आएगा खरी हो गई। नेक्स्ट हमारा पांचवा महीने भ्रमण की एकांत साथिन ही रही है, तो कौन रही है? इसका आंसर क्या हो जाएगा? भक्तिन। छठवां है मेरे पास वहां जाकर रहने के लिए नहीं है, तो क्या नहीं है? तो इसका आंसर आ जाएगा रुपया नहीं। उसके बाद में नेक्स्ट है सातवां, तो सातवां है ये भक्तिन और मेरे बीच में का संबंध है, तो इसमें कौन सा संबंध है? तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? तो ये आ जाएगा सेवक का, ठीक है, सेवक और स्वामी का संबंध है। ये यहाँ से मिसप्रिंट हो गया है इस वाली question bank में, ठीक है, कुछ एरर है। तो इसके बाद में नेक्स्ट हम लोग थर्टी नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। तो ये है धरती का अर्थ होता है, तो धरती का अर्थ क्या होता है? तो इसका आंसर आ जाएगा पृथ्वी। नेक्स्ट है इकतीस, मैं साहित्य और मनुष्य की दृष्टि से देखने का हूँ, तो इसका क्या आएगा आंसर? तो थर्टी फर्स्ट का आ जाएगा पक्षपाती। बत्तीस से हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म स्थान है, तो इनका जन्म स्थान क्या है? तो इसका आंसर आएगा छपरा। उसके बाद में नेक्स्ट है तैतीस, सीरीज के वृक्ष बड़े और होते हैं, तो इसके वृक्ष कैसे होते हैं? बड़े और छायादार होते हैं।
चौंतीस है जरा और मृत्यु, ये दोनों ही जगत के अति परिचय और अति प्रमाणिक हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा असत्य, अति प्रमाणित सत्य। पैंतीस से डॉक्टर अंबेडकर ने भाईचारे को मिश्रण कहा है, तो भाईचारे को कैसा मिश्रण कहा है? तो उन्होंने दूध और पानी जैसा मिश्रण कहा है, ये दूध और पानी। नेक्स्ट है छत्तीस, जाति प्रथा का दूसरा रूप है, तो जाति प्रथा का दूसरा रूप क्या है? तो इसका है हमारा आ, समाज विभाजन, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है सैंतीस, जाति प्रथा से हानिकारक है, तो जाति प्रथा से हानिकारक क्या है? तो इसका है आर्थिक पहलू। नेक्स्ट है अड़तीस, मेरे आदर्श समाज स्वतंत्र समता और पर आधारित होगा, तो कैसा होगा? तो इसका आंसर है सहयोग। नेक्स्ट है उनचालीस, तो यह समता यद्यपि काल्पनिक की वस्तु है, तो ये क्या है, कैसी काल्पनिक वस्तु है? तो इसका आंसर हो जाएगा जगत, काल्पनिक जगत की वस्तु है। चालीस है डॉक्टर अंबेडकर जाति प्रथा के थे, तो ये जाति प्रथा के कैसे थे? विरोधी थे। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा सही जोड़ी बनाओ, और पहला है कुचित, तो इसका क्या हो जाएगा? वो संकुचित का कुचित यानी सिकुड़ी हुई। दूसरा है हमारा तुषारपात, तो तुषारपात क्या है? ओले बरसना। तीसरा है हमारा अलगोछा, तो अलगोछा क्या होता है? तो ये होता है बंटवारा। चौथा है जुठौत, तो जुठौत हमारा क्या होता है? जेठ का पुत्र। नेक्स्ट है अजिया ससुर, तो अजिया ससुर क्या होगा? पति का दादा। नेक्स्ट है नेहर, तो नेहर का मतलब होता है मायका। उसके बाद में अगला मैच द कॉलम है हमारा, तो पहला है असबाब, तो असबाब का क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा समान। नेक्स्ट है दरकार, तो दरकार का क्या हो जाएगा? जागरूक। नेक्स्ट है परिमित, तो परिमित का हमारा क्या हो जाएगा? सीमित। और चौथा है हमारा पेशगी, तो पेशगी का क्या हो जाएगा? अग्रिम राशि। और पांचवा है दारुण, तो दारुण का हो जाएगा भयंकर। और छठवां है नाचीज, नाचीज का मतलब क्या हो जाएगा? महत्वहीन। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा तीसरा मैच द कॉलम, तो यह दस तपा, तो दस तपा का क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा तपते दस दिन। नेक्स्ट है पखवारा, तो पखवारा क्या हो जाएगा? तो ये होता है हमारा पंद्रह दिन की अवधि। नेक्स्ट है टेरते, तो टेरते का क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा पुकारते। चौथा है ढोर ढंगर, तो इसका क्या हो जाएगा? तो इसको बोलते हैं पशु। पांचवा हमारा अर्घ, तो अर्घ का क्या हो जाएगा? या इसको हम अर्घ भी बोलते हैं, तो अर्घ क्या हो जाएगा? जल चढ़ाना। नेक्स्ट है भुजा, तो भुजा का क्या हो जाएगा? भुना हुआ अन्न। उसके बाद में चौथा है मैच द कॉलम, तो ये है हमारा भारत, तो इसका क्या हो जाएगा? फर्स्ट का ये हो जाएगा बी, भय से पीड़ित। फिर उसके बाद में क्रंदन, तो क्रंदन का हमारा क्या हो जाएगा? ब्लाप। तीसरा है पट्टा, तो इसका क्या हो जाएगा? पहलवान। चौथा है कीर्ति, तो कीर्ति का क्या हो जाएगा? यस। पांचवा है हमारा गदगद होना, तो इसका क्या हो जाएगा? खुश होना। छठवां है लाज रखना, तो ये क्या हो जाएगा? सम्मान बचाना। उसके बाद में पांचवा है मैच द कॉलम, तो ये भक्तिन, तो भक्तिन ये किसने लिखा है? महादेवी वर्मा ने। दूसरा है बाजार दर्शन, तो बाजार दर्शन किसने लिखा है? जैनेन्द्र कुमार ने। तीसरा है काले मेघा पानी दे, तो ये लिखा है धर्मवीर भारती ने। पांचवा, चौथा हमारा पहलवान की ढोलक, तो ये लिखा है फणीश्वरनाथ रेणु ने। नेक्स्ट है श्रीस के फूल, तो ये लिखा हुआ है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने। और छठवां है मेरी कल्पना का आदर्श समाज, तो नहीं, मेरी कल्पना का आदर्श समाज ये लिखा है भीमराव अंबेडकर ने। श्रीस के फूल लिखा है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। उसके बाद में नेक्स्ट है छठवां, तो ये पलास, तो ये क्या हो जाएगा? ढाक। नेक्स्ट है दुमदार, तो दुमदार का हो जाएगा पूंछ वाले। नेक्स्ट है लुडुरु, तो ये इसका क्या हो जाएगा? बिना पूंछ के। नेक्स्ट है हिल्लोल, तो ये क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा लहर। पांचवा है दोला, तो ये क्या हो जाएगा? झूला। नेक्स्ट है जरा, तो ये क्या हो जाएगा? बुढ़ापा। इसके बाद में अगला मैच द कॉलम है, तो ये है हमारा विडंबना, तो विडंबना का हमारा क्या हो जाएगा? दुर्भाग्य। नेक्स्ट है पोषक, तो पोषक का हो जाएगा बढ़ाने वाला। तीसरा है हमारा विभाजन, तो विभाजन का हो जाएगा बंटवारा। चौथा है विपरीत, तो विपरीत का हो जाएगा हमारा उल्टा। पांचवा है हमारा दूषित, तो दूषित का हो जाएगा दोषपूर्ण। छठवां है भ्रातृत्व, तो इसका हो जाएगा भाईचारा। इसके बाद में नेक्स्ट है एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए, और इसका हमारा पहला है फर्स्ट क्वेश्चन है, तो ये है गन्ने का पका हुआ गाढ़े रस को क्या कहा जाता है? तो जो हमारा गन्ना होता है और वो पका हुआ उसके गाढ़े रस को क्या कहते हैं? तो उसको हम गुड़ कहते हैं। दूसरा है भक्तिन के ओंठ कैसे थे? तो भक्तिन के ओंठ पतले थे। तीसरा है भक्तिन का वास्तविक नाम क्या था? तो क्या था? लक्ष्मी नाम था। नेक्स्ट है चौथा, लेखिका की भ्रमण की साथनी कौन रहती है? तो कौन रहती है? भक्तिन। पांचवा है बद्री केदार के रास्ते कैसे हैं? तो ये कैसे हैं? तो ये तंग रास्ते हैं। इसके बाद में छठवां है भक्तिन और लेखिका के बीच कैसा संबंध था? तो इनके बीच में सेवक और स्वामी का संबंध था। सातवां है जेठ का पुत्र क्या कहलाता है? तो उसको जिठौत कहते हैं। फिर उसके बाद में नेक्स्ट है आठवां, तो आठवां क्वेश्चन है बाजार दर्शन किस विधा में लिखा गया है? तो बाजार दर्शन किस विधा में लिखा गया है? तो ये निबंध में लिखा गया है। नाइन्थ है खेल कहानी के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता कौन है? तो जैनेन्द्र कुमार। उसके बाद में नेक्स्ट है दसवां, तो जैनेन्द्र कुमार का जन्म किस सन में हुआ था? तो इनका जन्म 1905 में हुआ था। ग्यारहवां है चूरन बेचने का काम कौन करता है? तो इसका काम भगत जी करते थे। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा बारहवां, तो बारहवां है परचेसिंग पावर का क्या अर्थ है? तो ये क्रय शक्ति अर्थात किसी इच्छित वस्तु को खरीदने की जो क्षमता होती है इसको क्या बोलते हैं? परचेसिंग पावर। तेरहवां बाजार दर्शन पाठ के लेखक कौन है? तो जैनेन्द्र कुमार है। फिर उसके बाद में चौदह है आर की चितकर का क्या अर्थ है? तो इसका हमारा क्या अर्थ है? तो ये हो जाएगा लेखक के बाजार दर्शन पाठ में चूरन बेचने वाले को या चूरन वाले को क्या कहते हैं? तो इसको हम लोग अर्कित चितकर कहते हैं। नेक्स्ट है पंद्रह, तो काले मेघा पानी दे किस विधा से है? तो ये कौन सी विधा से है? संस्मरण से। सोलह है।
गुनाहों का देवता उपन्यास के लेखक कौन है? तो गुनाहों का देवता उपन्यास के लेखक कौन है? धर्मवीर भारती। सत्रहवां है, धर्मवीर भारती का जन्म किस वर्ष में हुआ? तो इनका जन्म 1926 में हुआ। अठारह बच्चों की सेना का क्या नाम था? तो इसका नाम इंद्र की सेना थी। उन्नीस है, गुड़धानी का क्या अर्थ है? तो गुड़ चने से बना लड्डू को क्या कहते हैं? गुड़धानी। बीस है लड़की की टोली को क्या नाम दिया गया? तो इसकी टोली को क्या नाम दिया गया? तो इसको मेढक मंडली का नाम दिया गया। इक्कीस है, काले मेघा पानी दे पाठ के लेखक कौन है? तो इसके लेखक धर्मवीर भारती हैं। बाईस है, पहलवान की ढोलक पाठ किस विधा से लिया गया है? तो ये क्या है? कहानी विधा है। तेईस है, मैला चल उपन्यास के लेखक कौन है? तो इसके लेखक कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा फणीश्वरनाथ रेणु। चौबीस है, फणीश्वरनाथ रेणु का जन्म किस वर्ष में हुआ? तो इनका जन्म 1921 में हुआ। उसके बाद में नेक्स्ट है पच्चीस, तो पच्चीस में है पहलवान की ढोलक कहानी का मुख्य पात्र कौन है? तो इसका मुख्य पात्र कौन है? लुट्टन सिंह पहलवान। छब्बीस है, शेर के बच्चे का असली नाम क्या था? तो इसका असली नाम क्या था? चांद सिंह। सत्ताईस है, लुट्टन सिंह पहलवान की कीर्ति कहाँ तक फैली हुई थी? तो इसकी कीर्ति दूर दूर तक फैली हुई थी। अट्ठाईस है, सीरीज का फूल कब लहकता है? तो सीरीज का फूल बसंत में खिलते हैं और भादों तक फूलते रहते हैं। उनतीस है, जगत के सत्य क्या है? तो जगत के सत्य वृद्धावस्था तथा मृत्यु है। तीस है, अवधूत किसे कहा गया है? तो सीरीज को क्या कहा गया है? अवधूत क्या कहा गया है, क्योंकि यह भयंकर गर्मी में भी अपने लिए जीवन को का रस ढूंढ लेता। इकतीस है, रामायण किसकी रचना है? तो रामायण वाल्मीकि की रचना है और रामचरितमानस तुलसीदास जी की। बत्तीस है, अनासक्त का क्या अर्थ है? तो अनासक्त का अर्थ है कि विषय भोगों से ऊपर उठता हुआ। नेक्स्ट है उसके बाद में तैतीस, सीरीज के फूल कैसे होते हैं? तो सीरीज के फूल कोमल होते हैं। उसके बाद में अगला है चौंतीस नंबर का, तो थर्टी फोर चौंतीस नंबर का है, सीरीज के वृक्ष कैसे होते हैं? तो सीरीज के वृक्ष कैसे होते हैं? बड़े और बहुत ही ज़्यादा छायादार होते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है पैंतीस, पैंतीस से डॉक्टर अंबेडकर का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो डॉक्टर अंबेडकर का जन्म अठारह सौ इक्यानवे में महू मध्य प्रदेश में हुआ। छत्तीस है बुद्धा एंड हिज धम्मा के रचयिता कौन है? तो इसके रचयिता कौन है? डॉक्टर अंबेडकर। नेक्स्ट नेक्स्ट है सैंतीस, डॉक्टर अंबेडकर ने उच्च शिक्षा किसके प्रोत्साहन से प्राप्त की? तो डॉक्टर अंबेडकर ने उच्च शिक्षा बड़ौदा नरेश के प्रोत्साहन से प्राप्त की। अड़तीस है डॉक्टर अंबेडकर पढ़ लिख करके क्या बनना चाहते थे? तो वो पढ़ लिख करके वकील बनना चाहते थे। उसके बाद में नेक्स्ट है उनचालीस, तो उनचालीस है डॉक्टर अंबेडकर के चिंतन के तीन प्रेरित या प्रेरक व्यक्ति कौन थे? तो इसके प्रेरक व्यक्ति कौन कौन थे तीन? तो बुद्ध, कबीर और ज्योतिबा फुले। नेक्स्ट है चालीस, डॉक्टर अंबेडकर किस मत के अनुयायी थे? तो ये किस मत के थे? तो ये बौद्ध मत के थे। फोर्टी वन है, भारत के संविधान निर्माता किसे कहा जाता है? तो भारत का संविधान निर्माता अंबेडकर को कहा जाता है।
बयालीस है कहानी और उपन्यास में कोई दो अंतर लिखिए। तो जो कहानी का कथित संक्षिप्त किंतु उपन्यास का कथानक विस्तृत होता है। और दूसरा है कहानी में पात्र संख्या कम होती है परंतु उपन्यास में कैसी होती है, अधिक होती है। ठीक है, और भी हम लिख सकते हैं, जैसे कहानी एक बैठक में पढ़ सकते हैं, उपन्यास को नहीं पढ़ सकते। कहानी में चरित्र चित्रण व प्रकृति चित्रण अति संक्षेप में होता है, जबकि उपन्यास में कैसा होता है, बहुत बड़ा होता है। उसके बाद में नेक्स्ट है तेरह, रेखा चित्र और संस्मरण में कोई दो अंतर लिखिए। ठीक है, तो यहाँ से ये हमारे क्या है क्वेश्चन थोड़े से लेंथी हैं, तो इन सारे को ये दो दो तीन तीन मार्क्स वाले जो क्वेश्चन है ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अभी हम आगे चलते हैं। तो इसके बाद में अगला है हमारा नंबर चार भाषा बोध, और इसका पहला क्वेश्चन है सही विकल्प चुन करके लिखिए। पहला है वे विभिन्न शब्द जिनका स्रोत संस्कृत नहीं है, भारत में ग्राम्य क्षेत्रों अथवा जनजातियों में बोली जाने वाली विभिन्न भाषा परिवार के हैं कहलाते हैं। तो ऐसे को हम लोग क्या कहते हैं, क्षेत्रीय शब्द कहते हैं। दूसरा है निम्नलिखित में से अवधारणा बोधक निपात शब्द नहीं है, तो इनमें से कौन सा नहीं है, काश। तीसरा है काश आज वर्षा होती, इस वाक्य में काश कौन सा निपात शब्द है, तो इसमें कौन सा है, तो इसमें विस्मयादि बोधक। इसके बाद में नेक्स्ट है चौथा, तो चौथा है निम्न शब्दों में से तकनीकी शब्द नहीं है, तो इनमें से तकनीकी शब्द कौन सा नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा अंगोछा। अगला है हमारा पांचवा, जो शब्द विभिन्न शास्त्रों और विज्ञानों में ही प्रयुक्त होता है, संबंध शास्त्र या विज्ञान के प्रसंग में जिनकी परिभाषा का बोध होता है वो कहलाते हैं। तो ऐसे शब्दों को हम क्या कहते हैं, तो ऐसे शब्दों को हम परिभाषिक शब्द कहते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा छठवां, सिक्स है राष्ट्रभाषा के लिए प्रयुक्त किए जाने वाले शब्द हैं, तो ऐसे को हम लोग क्या कहते हैं, ये हो जाएंगे हमारे संपर्क भाषा। नेक्स्ट है सातवां, राजभाषा को अंग्रेजी में कहते हैं, तो इसे अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, ऑफिशियल लैंग्वेज बोलते हैं। आठवां हमारा राज्य विशेष में कामकाज की भाषा कहलाती है, तो ये भाषा क्या कहलाती है, राजभाषा कहलाती है। नाइन्थ हमारा शब्दों के अर्थ पूर्ण समूह को कहा जाता है, तो इसको क्या कहा जाता है, वाक्य कहा जाता है। दसवां अर्थ की दृष्टि से वाक्य के भेद होते हैं, तो कितने भेद होते हैं, आठ होते हैं। ग्यारहवां रचना के अनुसार वाक्य वाक्य के भेद होते हैं, तो ये कितने होते हैं, तीन होते हैं। उसके बाद में अगला है हमारा बारहवां, तो बारहवां जिस वाक्य में एक संज्ञा ही, जिस वाक्य में एक ही संज्ञा और क्रिया का प्रयोग होता है उसे हम कहते हैं, तो ऐसे वाक्यों को हम लोग क्या कहते हैं, सरल वाक्य कहते हैं। तेरह है ऐसे वाक्य जिनमें प्रार्थना, इच्छा, आशीष प्रकट होता है कहलाते हैं, तो ऐसे वाक्यों को हम लोग इच्छा वाक्य कहते हैं। उसके बाद में चौदहवां है मानव के विचारों को प्रकट करने वाला सार्थक शब्दों का व्यवस्थित समूह कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है, वाक्य कहलाता है। उसके बाद में पंद्रह है वह अच्छा खेला परंतु हार गया, ये वाक्य एक है, तो ऐसा ये वाक्य कौन सा है, तो एक संयुक्त वाक्य है। सोलह है अंगार उगलना का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या है, कठोर वचन कहना। सत्रह है आंखों पर चर्बी छाना का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या है, कुछ समझना आना। उसके बाद में नेक्स्ट है अठारह, तो अठारहवें नंबर का आंधी का आंधी के आम का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है सस्ती वस्तु। उन्नीस है, मंत्र फूकना का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या है? तो प्रेरणा देना। बीसवां है, मक्खी पर मक्खी मारना का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या है? तो इसका है निरर्थक काम को लगातार किए जाना। इक्कीस है, खुले आम खुले खजाने का अर्थ है, तो इसका मतलब क्या है? तो इसका सबके सामने प्रकट रूप में। बाईस है, काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या है? तो इसका है छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता। नेक्स्ट है तेईसवां, अपने मरे बिना स्वर्ग नहीं दिखना का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या है? तो इसका है स्वयं प्रयत्न करने पर ही काम बनता है। उसके बाद में अगला है हमारा चौबीस, तो चौबीसवें नंबर का है, आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास का अर्थ है, तो इसका अर्थ है किसी कार्य विशेष की उपेक्षा कर किसी अन्य कार्य में लग जाना। उसके बाद में नेक्स्ट है पच्चीस, तो पच्चीस है ढाक के वही तीन पात होना का अर्थ है, तो इसका अर्थ क्या है? तो यह सदा एक सा। उसके बाद में नेक्स्ट है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, जिसमें हमारा पहला है वह जो शब्द क्षेत्र विशेष में बोले जाते हैं कहलाते हैं। तो ऐसे शब्द जो किसी क्षेत्र विशेष में बोले जाते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा क्षेत्रीय शब्द। दूसरा है किसी निर्मित अथवा खोजी गई वस्तु अथवा विचार को व्यक्त करने वाले शब्द कहलाते हैं, तो इनको हम क्या कहते हैं? तकनीकी शब्द। तीसरा है वे शब्द जो वाक्य में किसी शब्द के बाद बल देने के लिए लगाए जाते हैं कहलाते हैं, तो ऐसे शब्दों को हम लोग क्या कहते हैं? निपात शब्द कहते हैं। चौथा है वे शब्द जो किसी ज्ञान विज्ञान के विशेष क्षेत्र में एक विशिष्ट तथा निश्चित अर्थ में प्रयोग किए जाते हैं कहलाते हैं, तो ऐसे शब्दों को हम लोग क्या कहते हैं? तकनीकी शब्द कहते हैं। पांचवा है हालदार साहब अब भी नहीं समझ पाए मैं भी शब्द है, तो इसमें भी शब्द क्या है? तो एक निपात शब्द है। उसके बाद में अगला है हमारा छठवां, तो ये वर्षा से नदियों का तीव्र हो जाता है, तो वर्षा से नदियों का तीव्र क्या हो जाता है? प्रवाह हो जाता है। क्या हो जाता है? प्रवाह। प्रवाह मतलब वो बहने की धारा। सातवां है भारत देश में बाढ़ से प्रतिवर्ष बहुत होती है, तो बहुत वर्ष के बहुत क्या होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा क्षति होती है। ठीक है, नेक्स्ट है आठवां, हमें पान में सदैव बचना चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? तो हमें मद्यपान में सदैव बचना चाहिए। नाइन्थ है आजकल अच्छी फसल प्राप्त करने के लिए बीज बोया जाता है, तो इसका आंसर हमारा क्या होगा? तो इसका हो जाएगा संकर। नेक्स्ट है दसवां, शब्द युग्म के प्रकार होते हैं, तो इसका आंसर क्या आएगा? चार प्रकार होते हैं। उसके बाद में अगला है हमारा ग्यारहवां, तो ग्यारहवां है जब एक ही शब्द की पुनरावृत्ति हो तो उसे शब्द युग्म कहते हैं, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो इसका अर्थ हो जाएगा हमारा पुनरुक्ति शब्द युग्म कहते हैं।
बाईसवां वाक्य है तो सॉरी बारहवां वाक्य है तो वाक्य क्या है? सार्थक सार्थक शब्द समूह है, जिसका कोई अर्थ निकल रहा हो। फिर तेरहवां है, वह कहा गया है वाक्य है तो वह कहा गया है, ये कैसा वाक्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा ये प्रश्नवाचक वाक्य है। चौदहवां वाक्यों में किसी बात को साधारण रूप से कहा जाता है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा संकेतवाचक वाक्य। पंद्रह है, जब मूल वाक्य के साथ एक या अधिक वाक्य और भी मिले होते हैं तब वह कहलाता है, तब वह क्या कहलाता है? तब वह संयुक्त वाक्य कहलाता है। सोलहवां है, हाय मैं लुट गया वाक्य है, तो ये कैसा वाक्य है? तो इसका हो जाएगा ये विस्मयादि बोधक वाक्य है। उसके बाद में नेक्स्ट है सत्रह, तो सत्रह है एक ऐसा वाक्यांश जिसका अर्थ सामान्य अर्थ से भिन्न तथा चमत्कारिक एवं विलक्षण होता है कहलाता है, तो वह क्या कहलाता है? मुहावरा कहलाता है। अठारहवां है लोक प्रसिद्ध उक्ति कहलाती है, तो ये क्या कहलाती है? तो इसको लोकोक्ति कहते हैं। उन्नीस है दाल ना गलना मुहावरे का अर्थ है, तो इसका क्या अर्थ है? तो ये सफल ना होना। उसके बाद में अगला है बीस, तो बीस है एक पद प्रसिद्ध मुहावरा है, तो इसका क्या हो जाएगा? तो इसका एक पद एक पंथ दो काज, क्या है? प्रसिद्ध मुहावरा है। इक्कीसवां है तन पर नहीं लता पान खाए कलकत्ता का अर्थ है, तो इसका क्या है? तो इक्कीस का हो जाएगा झूठा दिखावा, ये क्या है? या झूठा दिखना, ये तन पर नहीं लता पान खाए कलकत्ता का अर्थ है। नेक्स्ट है बाईस, धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का एक है, तो ये हमारा क्या है? तो इसका इसका हो जाएगा हमारा ये एक लोकोक्ति है। तेईस है ऊंट के मुंह में जीरा मुहावरे का अर्थ है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? आवश्यकता से कम वस्तु। नेक्स्ट हमारा चौबीस, जैसी करनी वैसी भरनी का अर्थ है, तो इसका हमारा क्या अर्थ है? कर्मों के अनुसार। और उसके बाद में नेक्स्ट है पच्चीस, तो पच्चीसवां हमारा लक्षणा शब्द शक्ति का प्रयोग में होता है, तो इसका प्रयोग कहाँ होता है? मुहावरे में होता है। उसके बाद में अगला है सही जोड़ी बनाइए, तो पहला है हमारा स्वीकार्य निपात शब्द, तो इसका हो जाएगा हमारा हाँ, जी हाँ और जी। नेक्स्ट है निषेधात्मक निपात शब्द, तो इसका हमारा क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा नहीं, जी नहीं। नेक्स्ट है नकारात्मक निपात शब्द, तो इसका हमारा क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा मत। चौथा हमारा प्रश्नबोधक निपात शब्द, तो इसका क्या हो जाएगा हमारा? तो हो जाएगा क्या कब। और पांचवा है विस्मयादि बोधक निपात शब्द, तो ये हो जाएगा काश, काश की, ठीक है। उसके बाद में दूसरा है हमारा रचना के अनुसार वाक्य, तो ये कितना हो जाएंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा तीन। उसके बाद में अगला दूसरा है हमारा, तो ये सेकंड वाला है तुम यहाँ आओ, तो इसका हमारा क्या हो जाएगा? तो ये जाकर के मिलेगा कैसा है? आज्ञा वाक्य।
नेक्स्ट है तीसरा, अर्थ के आधार पर वाक्य के प्रकार, तो ये कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के होते हैं। चौथा है तुम घर मत जाओ, तो ये हमारा क्या हो जाएगा? तो ये एक निषेधात्मक वाक्य हो जाएगा। नेक्स्ट है हे राम क्या क्या सहना पड़ेगा वाक्य है, तो ये हमारा कैसा हो जाएगा? तो ये जो हमारा वाक्य है हे राम क्या क्या सहना पड़ेगा, ये विस्मय वाक्य हो जाएगा या विस्मय वाचक वाचक हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा छठवां, विचार व्यक्त करने वाला शब्द, तो ये क्या है? तो इसका हो जाएगा हमारा ये क्या है? वाक्य है। नेक्स्ट है राम घर आया और सो गया, तो इसका क्या हो जाएगा? तो ये मिश्रित वाक्य है। आठवां है मेरे पास जो साइकिल है वह टूटी हुई है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा? संयुक्त वाक्य है। उसके बाद में अगला तीसरा है हमारा मैच द कॉलम, तो इसमें है तीन तेरह होना, तो इसका क्या हो जाएगा? बिखर जाना। नेक्स्ट है एकमात्र सहारा के लिए मुहावरा, तो इसका क्या होता है? अंधे की लाठी। नेक्स्ट है आंख मूंद लेने का अर्थ है, तो इसका क्या अर्थ है? तो ये उदासीन हो जाना। नेक्स्ट है आंखों पर पट्टी बांधना, तो इसका क्या हो जाएगा हमारा? तो ये अनदेखा करना। पांचवा हमारा लक्ष्यार्थ, तो ये क्या है हमारा एक मुहावरा है। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा चौथा मैच द कॉलम, तो इसमें पहला है हमारा संप्रेषण का सशक्त माध्यम, तो इसका क्या हो जाएगा? विज्ञापन। नेक्स्ट है स्पष्टता और प्रवाह, तो ये क्या हो जाएगा हमारा? संक्षेपण। नेक्स्ट है भाव विस्तार, तो ये क्या हो जाएगा हमारा? पलवन। चौथा है दो व्यक्तियों के बीच वार्तालाप, तो ये क्या हो जाएगा? संवाद। और पांचवा है संक्षेपण का सामान्य अर्थ, तो ये क्या है? छोटा करना। उसके बाद में अगला है हमारा एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए।
पहला किसी भी विषय से संबंधित ऐसे शब्द जिनका प्रयोग मुख्य रूप से उस विषय की चर्चा के लिए किया जाता है, तो ऐसे को हम क्या बोलते हैं? लक्षणा शब्द शक्ति कहते हैं। दूसरा है तकनीकी शब्द अंग्रेजी के किस शब्द का हिंदी पर्याय है, तो किसका है? टेक्निकल का। तीसरा है भौतिक विज्ञान में प्रयुक्त तीन तकनीकी शब्द लिखिए, तो कौन कौन सा होता है? गुरुत्वाकर्षण, वेग, त्वरण, ऐसे कोई से भी आप तीन लिख सकते हो। नेक्स्ट है चौथा, धार्मिक काव्य एवं कर्म कांड में प्रयुक्त तकनीकी शब्द लिखिए, तो इसमें कौन कौन से होते हैं? जैसे होत्र, यक्ष, जप, आसन, भावना, कर्म, संकल्प आदि। पांचवा है पांच क्षेत्रीय शब्द लिखिए, तो पांच क्षेत्रीय शब्द है जैसे बहरा, गड़ई और खचना, पिरंडी, तिल्लियाँ आदि बुंदेलखंड के क्षेत्रीय शब्द हैं। उसके बाद में अगला है हमारा छठवां, तो छठवां है तुमने अप, अपने आने की खबर तक नहीं दी, इस वाक्य को निपात शब्द लिखिए, तो इसमें जो निपात है वो क्या है? तक। ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट है सातवां, पांच निपात शब्द लिखिए, तो निपात कौन कौन से होते हैं? जैसे तक, मत, क्या, हाँ, भी, केवल, नहीं, काश।
आठवां है, तकनीकी शब्द का दूसरा नाम क्या है? तो इसका दूसरा नाम क्या है? परिभाषित शब्द। नाइन्थ है हमारा, युग्म का अर्थ क्या होता है? तो युग्म शब्द अथवा श्रुति संभिन्नार्थक शब्द का अर्थ है सुनने में समान परंतु भिन्न भिन्न अर्थ वाले। दसवां है, शब्द युग्म के भेद बताइए। तो इसके कौन कौन से होते हैं? समानार्थी और विपरीतार्थी, पुनरुक्त, समजातीय और समानार्थक, निरर्थक और निरर्थक, ये इसके भेद हैं। ग्यारहवा है, पुनरुक्त शब्द युग्म के उदाहरण दीजिए। तो जैसे धीरे धीरे आना जाना, ठीक है। बारहवां है, अनुकरणात्मक शब्द युग्म के उदाहरण दीजिए। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? फटाफट धड़ाधड़। नेक्स्ट है हमारा तेरह। तो जब अब जब पहले शब्द के अनुकरण का दूसरा शब्द गढ़ लिया जाता है तब शब्द युग्म कहलाता है। तो ऐसे शब्द युग्म को हम क्या कहते हैं? अनुकरणात्मक शब्द युग्म। चौदहवां है, अनुसरणात्मक शब्द युग्म परिभाषा व उदाहरण दीजिए। तो हिंदी में कुछ शब्द ऐसे भी हैं जो जैसी ध्वनि सुनाई दे वैसे ही लिख देना अनुकरणात्मक शब्द कहलाता है, जैसे फट फट, धड़ धड़, ठीक है। इसके बाद में पंद्रह है, भिन्न वर्तनी उच्चारण वाले शब्द युग्मक के उदाहरण दीजिए। तो जैसे लेन देन, जोड़ तोड़, सम विषम आदि। सोलहवां है, राम शायद घर पर ही है, किस प्रकार का वाक्य है? तो ये कौन सा निपात शब्द है। उसके बाद में नेक्स्ट है, आज्ञावाचक वाक्य का एक उदाहरण दीजिए। तो इसमें कौन सा है? जैसे तुम पढ़ने जाओ, यह पाठ तुम पढ़ो, ये कौन सा आज्ञावाचक। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा अठारह। तो अठारहवां है, यदि मधु जानती तो जरूर मेरे घर आती, किस प्रकार का वाक्य है? तो ये कैसा है? बल प्रदायक बोधक निपात है। उन्नीस है, श्याम जा रहा है, वाक्य किस प्रकार का है? तो ये कैसा है? सरल वाक्य है। बीस है हमारा, मिश्रित भिन्न का, सॉरी मिश्रित वाक्य का एक उदाहरण दीजिए। तो जो नाचती गाती है वह राधा है। इक्कीस है, जब कई सरल और मिश्रित वाक्य समूह अवयवों के द्वारा एक ही वाक्य में जुड़े रहते हैं तब वह वाक्य कहलाता है। तब वह कौन सा वाक्य कहलाता है? तो ऐसे वाक्य को हम संयुक्त वाक्य कहते हैं। उसके बाद में अगला है हमारा बाईस। तो बाईस से वाक्यों का वर्गीकरण मुख्यतः कितनी दृष्टियों से किया जाता है? तो ये रचना की दृष्टि व अर्थ की दृष्टि, यानी दो प्रकार से किया जाता है। नेक्स्ट तेईस, राम घर पर है का संदेश वाहक रूप क्या होगा? तो इसका क्या होगा? तो इस तेईस का इसका हो जाएगा राम शायद ही घर पर है। नेक्स्ट है चौबीस, उल्टी गंगा बहाना का अर्थ क्या होगा? तो इसका हो जाएगा नियम विरुद्ध कार्य करना। पच्चीस से छोटे छोटे वाक्यांश क्या कहलाते हैं? तो इनको क्या कहते हैं? मुहावरे। छब्बीस है, अंधे की लाठी का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो ये क्या है? एकमात्र सहारा होना। सत्ताईस है, गागर में सागर भरना का क्या अर्थ है?
तो थोड़े से ज़्यादा कहना। फिर अट्ठाईस से लोकोक्तियों को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इनको किस नाम से जाना जाता है? कहावत। नेक्स्ट है हमारा उनतीस। तो उनतीस से कान देना मुहावरे का अर्थ वाक्य प्रयोग द्वारा स्पष्ट कीजिए। तो इस कान देने का मतलब होता है ध्यान से सुनना, यानी पिता की बातों पर कान दिया करो, बाद में काम आएँगे। नेक्स्ट है तीस, आगे नाथ न पीछे पघा, लोकोक्तियों का अर्थ वाक्य का प्रयोग करके स्पष्ट कीजिए। तो इसमें क्या होता है? आगे नाच ना पीछे पगा, किसी प्रकार की ज़िम्मेदारी ना होना होता है, जैसे वाक्य प्रयोग में है। पिता के मर जाने के बाद रविंद्र की हालत आगे नाथ ना पीछे पगा वाली हो गई। नेक्स्ट है इकतीस, चांदी का जूता मारना, लोकोक्तियों का सही अर्थ बताइए। तो इसका है रिश्वत या घूस देना, जैसे तस्करी के धंधे में पकड़े जाने पर गिरीश चांदी का जूता फेंक कर छूट गया। नेक्स्ट है बत्तीस, आम के आम गुठलियों के दाम का अर्थ लिखिए। तो इसमें क्या है, एक कार्य करने से ही दोहरा लाभ प्राप्त करना, ये क्या कहलाता है, आम के आम गुठलियों के दाम। तैतीस है, अंधा पीसे कुत्ता खाए का अर्थ बताइए। तो इसका मतलब क्या है, परिश्रम करे कोई और और लाभ मिले किसी और को, तो ये क्या होता है, अंधा पीसे कुत्ता खाए। चौंतीस है, लोकोक्तियों में क्या छुपा होता है, तो जो व्यक्तियों एवं नियमों आदि का आधारित चुटीला और सारगर्भित विशेष अर्थ छुपा होता है किसमें, लोकोक्ति में। उसके बाद में हम लोग चलते हैं नेक्स्ट, अगला जो हमारा इकाई है वो है इकाई पाँच, तो उसके ऊपर हम लोग चलते हैं। इकाई पाँच है हमारा बितान भाग दो, ठीक है। तो इसका पहला क्वेश्चन है हमारा, सही विकल्प चुन करके लिखिए। सिल्वर वेडिंग पार्ट के लेखक हैं, तो जो हमारा सिल्वर वेडिंग पार्ट है इसके लेखक कौन है, मनोहर श्याम जोशी। इसके बाद में दूसरा है, यशोधर बाबू का अपना आदर्श मानते थे, तो ये किसे मानते थे, किस नदा को। इसके बाद में तीसरा है, यशोधर बाबू मूलतः रहने वाले थे, तो ये कहाँ के रहने वाले थे, तो ये कुमाऊं के रहने वाले थे। इसके बाद में चौथा है, यशोधर बाबू सर्वप्रथम किस पद पर नियुक्त हुए, तो ये कौन से पद पर हुए, क्लर्क के पद पर। पांचवा है, यशोधर का पूरा नाम क्या है, तो जो यशोधर बाबू है उनका पूरा नाम क्या है, बाईडी पंत। उसके बाद में नेक्स्ट है, लेखक ने यशोधर बाबू को किशन दा का कौन सा पुत्र कहा है, तो कौन सा कहा है, इसका आंसर हो जाएगा हमारा मानस पुत्र। सातवां है, यशोधर बाबू किस तरह के जीवन के पक्षधर थे, तो किसके थे, सादगीपूर्ण जीवन के। आठवां यशोधर बाबू के विवाह की वर्षगांठ थी, तो ये कौन सी थी, पच्चीसवीं वर्षगांठ थी। नाइन्थ है, यशोधर बाबू अपनी पत्नी तथा बच्चों से चाहते थे, तो क्या चाहते थे, तो परंपराओं का पालन। दसवां है, मराठी भाषा में लिखी जूझ कहानी का हिंदी अनुवाद किया, तो ये किसने किया था, तो ये केशव प्रथम वीर ने किया था। उसके बाद में नेक्स्ट है ग्यारह, आनंद के मराठी अध्यापक का नाम था, तो उनका क्या नाम था, तो उनका था नवा सदलगेकर। उसके बाद में नेक्स्ट है, बाईस, तो कहानी का शीर्षक जूझ का अर्थ है, तो इसका क्या अर्थ है? संघर्ष। नेक्स्ट है, जूझ रचना किस भाषा में लिखी गई है? तो ये कौन सी भाषा में लिखी गई है? मराठी। चौदह है, लेखक पढ़ना क्यों चाहता है? तो लेखक क्यों पढ़ना चाहता है? नौकरी के लिए। उसके बाद में अगला है पच्चीस, सॉरी पंद्रह, तो पंद्रह है, जूझ कहानी से लेखक की किस प्रवृत्ति का उद्घाटन हुआ? तो ये कौन सी प्रवृत्ति का हुआ? तो ये संघर्षमयी प्रवृत्ति का। सोलह है, अतीत में दबे पांव पाठ के आधार पर कोठार किसके काम आता है? तो ये किसके काम आता है? सुरक्षा के लिए। उसके बाद में नेक्स्ट हमारा सत्रह, तो यह है मोहनजोदड़ो हड़प्पा से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति किस संग्रहालय में रखी गई है? तो किसमें रखी गई है? दिल्ली संग्रहालय में। इसके बाद में नेक्स्ट अठारह, तो मोहनजोदड़ो के घरों में टहलते हुए लेखक ओम धानवी को याद आई, तो इनको क्या याद आई? तो कुलघरा गांव की। उसके बाद में नेक्स्ट है उन्नीस, तो उन्नीस है सिंधु सभ्यता की क्या विशेषताएं हैं? तो इनकी क्या विशेषताएं हैं? सौंदर्य बोध। बीस से है मोहनजोदड़ो अपने समय में किसका केंद्र रहा होगा? तो ये किसका रहा होगा? सभ्यता का। इक्कीस है सिंधु सभ्यता के सौंदर्य बोध को क्या नाम दिया है? तो इसको क्या नाम दिया है? समाज पोषित। इसके बाद में अगला है बाईस, तो सिंधु सभ्यता में कपास उगाए जाते थे, इसका क्या प्रमाण है? तो इसका क्या प्रमाण है? सूती कपड़ा। तेईस है, लेखक के अनुसार मोहनजोदड़ो का नगर कितने हजार साल पूर्व का है? तो ये कितना हजार साल पूर्व का है? इसका आंसर हो जाएगा ये करीब पाँच हजार साल पूर्व का है। चौबीस है, रखलदास बनर्जी मोहनजोदड़ो पर किस वर्ष आए थे? तो ये किस वर्ष आए थे? सन उन्नीस सौ बाईस में आए थे। अगला है हमारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, जिसमें पहला है आप लोगों की देखा देखी सेक्शन की घड़ी भी हो गई, तो ये कैसी हो गई? सुस्त हो गई। दूसरा है सिल्वर वेडिंग के कथानायक को अपना आदर्श मानते थे, तो ये किसको मानते थे? कृष्णदा को। तीसरा है मनोहर श्याम जोशी का जन्म हुआ, तो इनका जन्म कब हुआ? नौ अगस्त उन्नीस सौ तैंतीस को हुआ। ठीक है, उसके बाद में अगला है हमारा चौथा, किशन नंदा ने यशोधर बाबू को उधार भी दिए, तो क्या दिए? तो इसका आंसर हो जाएगा पचास रुपये। उसके बाद में पांचवा है सिल्वर सिल्वर वेडिंग में भूषण ने अपने पिता को उपहार में दिया, तो उन्होंने क्या दिया? तो ऊनी ड्रेसिंग गाउन दिया। इसके बाद में छठवां है सिल्वर वेडिंग कहानी में प्रमुख पात्र यशोधर पंत यानी बाईडी पंत की शादी के का वर्णन है, तो किसका वर्णन है? तो उनकी कौन सी शादी की एनिवर्सरी थी? पच्चीसवीं सालगिरह थी। साथ में यशोधर बाबू के दफ्तर से लौटते हुए रोज जाने की रीति अपनाई, तो रोज कहाँ जाते थे वो? तो इसका आंसर हो जाएगा बिरला मंदिर।
नेक्स्ट है उसके बाद में आठवां, यशोधर बाबू मूल रूप से के रहने वाले थे, तो ये कहाँ के रहने वाले थे? कुमाऊं के रहने वाले थे। इसके बाद में नेक्स्ट हमारा नाइन्थ, तो नवा है, दिनमान साप्ताहिक हिंदुस्तान पत्रिका के संपादक जोशी जी का निधन को हृदय गति रुक जाने से हुआ, तो इसका आंसर क्या आएगा? 30 मार्च 2006। दसवां है, यशोधर बाबू का तीसरा बेटा स्कॉलरशिप लेकर चला गया, तो स्कॉलरशिप लेकर के कहाँ चला गया? अमेरिका चला गया। ग्यारहवां है, लेखक आनंद यादव की माँ धूप में थाप रही थी, तो क्या थाप रही थी? कंडे थाप रही थी। उसके बाद में नेक्स्ट है बारहवां, तो बारहवां है, सौंदलगेकर भाषा के शिक्षक थे, तो ये कौन सी भाषा के शिक्षक थे? मराठी भाषा के थे। तेरह है, आनंद यादव का पूरा नाम था, तो इनका पूरा नाम क्या था? आनंद रतन यादव। और चौदहवां है, जूझ कहानी लड़ते जूझते किसान मजदूरों के की झांकी है, तो किसान मजदूरों की किसकी झांकी है? संघर्ष की झांकी है। उसके बाद में अगला है पंद्रह, तो पंद्रह है, जूझ कहानी में लेखक के घर कोल्हू के बाद रूप होता था, तो क्या होता था? तो इसका आंसर आ जाएगा दिवाली। नेक्स्ट है सोलह, देसाई के बाड़े का बुलावा दादा के लिए की आ, था, तो ये क्या था की बात था, तो कौन सी बात था? इसका आंसर हो जाएगा सम्मान। सत्रह है, जूझ कहानी में लेखक अध्यापक की प्रेरणा से कवि बन गए, तो इसका आंसर क्या है? कौन किस की से? तो इसका सौंदलेकर की प्रेरणा से। उसके बाद में अठारह है, जूझ गद्य की विधा के अंतर्गत आती है, तो ये कौन सी विधा के अंतर्गत आती है? कहानी विधा के अंतर्गत। इसके बाद में उन्नीस है, मंत्री मास्टर पढ़ाते थे, तो ये क्या पढ़ाते थे? तो इसका आंसर आ जाएगा गणित पढ़ाते थे। बीसवां है, शर्त के अनुसार पाठशाला जाने से पहले आनंद को सवेरे तक खेत में काम करना होता था, तो कब तक करना होता था? तो इसका आंसर हो जाएगा तो इनको ग्यारह बजे तक काम करना होता था। नेक्स्ट हमारा इक्कीस, कहानी जूझ एक की झांकी है, तो कहानी जूझ किसकी एक झांकी है? एक ग्रामीण किसान की शिक्षा प्राप्त के लिए लालायक पुत्र के संघर्ष की कहानी है। नेक्स्ट है बाईस, आनंदा की कक्षा अध्यापक का नाम क्या था? तो क्या था? मंत्री था। उसके बाद में अगला है तेईस, मोहनजोदड़ो में पच्चीस फुट ऊंचे चबूतरे पर है, तो इसके ऊपर क्या है? तो इसके ऊपर एक बौद्ध स्तूप है। नेक्स्ट है चौबीस, मोहनजोदड़ो में लगभग कुएं थे, तो मोहनजोदड़ो में लगभग कितने कुएं थे? सात सौ। पच्चीस है, ओम धानवी ने राजस्थान के जयपुर से निकलने वाले तांत्रिक समूह के साप्ताहिक पत्र से अपने पत्रकार जीवन की शुरुआत की, तो इसका आंसर क्या है? कौन सा? इतवारी।
और लास्ट है छब्बीसवां, मोहनजोदड़ो के वास्तुकला की तुलना नगर के साथ की गई। तो इसका आंसर क्या आएगा? कौन से नगर के साथ की गई? चंडीगढ़ नगर के साथ की गई। अगला हमारा सही जोड़ी बनाइए। तो पहला है आनंद यादव, तो ये इन्होंने क्या लिखा है? जूझ। नेक्स्ट है कृष्णनंदा, तो ये क्या थे? कुंवारे थे। नेक्स्ट है मंत्री नामक मास्टर, तो जो मंत्री नामक मास्टर थे वो कक्षा अध्यापक थे। इसके बाद में अगला है सबसे ऊंचा चबूतरा, तो ये क्या है? बड़ा बौद्ध स्तूप है। उसके बाद में अगला है हमारा दूसरा मैच द कॉलम, तो ये सिल्वर वेडिंग, तो ये क्या है? एक लंबी कहानी है। जूझ, तो ये क्या है? एक उपन्यास का अंश है। अतीत में दबे पांव, तो ये हमारा क्या है? यात्रा वृत्तांत है। और डॉक्टर आनंद यादव, तो ये क्या थे? मराठी साहित्यकार थे। उसके बाद में अगला है हमारा तीसरा मैच द कॉलम, तो इसमें है मनोहर श्याम जोशी, तो ये सिल्वर वेडिंग। नेक्स्ट है पुरानी दीवार घड़ी, तो ये क्या हो जाएगा? पाँच बजकर पच्चीस मिनट बजा रही थी। नेक्स्ट है पांचवी में, तो ये क्या होगा? बैठने लगा। नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो, तो ये क्या है? मोहनजोदड़ो के साथ साथ हड़प्पा भी उसी टाइम का। नेक्स्ट है ओम थानवी, तो ओम थानवी ये किससे है? अतीत में दबे पाँव। नेक्स्ट है मिलकर लाओ, तो ये क्या है? पकाओ और खाओ। बसंत पाटिल, तो ये क्या है? शरीर से दुबला पतला था। सिंधु घाटी सभ्यता, तो ये कैसी है? खेतीहर और पशुपालक थी। इसके बाद में अगला है एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है किस नंदा का वास्तविक नाम क्या था? तो इनका वास्तविक नाम था कृष्णानंद पांडे। उसके बाद में दूसरा, यशोधर बाबू ने मैट्रिक की परीक्षा किस स्कूल से पास की थी? तो इन्होंने मैट्रिक की परीक्षा रेमे रेमजे स्कूल से पास की थी। तीसरा है रोजी रोटी की तलाश में आए यशोधर पंत को किसने शरण दी? तो किसने दी थी? तो इनको किशन नंदा ने शरण दी थी। उसके बाद में अगला है चौथा है यशोधर बाबू अपनी पत्नी तथा बच्चों से क्या चाहते थे? तो जो यशोधर बाबू हैं वो अपनी पत्नी और अपने बच्चों से अपनापन चाहते थे, झूठा दिखावा छोड़कर भारतीय रीति रिवाज मानना चाहते थे। नेक्स्ट है पांचवा, किसनंदा यशोधर को क्या कहकर बुलाते थे? तो वो किसनंदा यशोधर को भाऊजी कहकर बुलाते थे। उसके बाद में नेक्स्ट है छठवां, जूझ उपन्यास के हिंदी अनुवाद का नाम लिखिए। तो इसके हिंदी अनुवाद का नाम क्या है? तो आ, आनंद यादव है। उसके बाद में नेक्स्ट है सातवां, आनंद यादव का मन किस बात के लिए तड़पता था? तो ये आनंद यादव का मन पाठशाला जाने के लिए तड़पता था। आठवां लेखक आनंद यादव और उसकी माँ किसके पास गए?
तो लेखक आनंद यादव और उसकी माँ दत्ताजी राव देसाई के पास गए। इसके बाद में नाइन्थ है, पाठशाला जाने की बात लेखक ने सबसे पहले किससे की? तो पाठशाला जाने की बात लेखक ने सबसे पहले अपने माँ से की। दसवां है, मंत्री आ, मास्टर लेखक को क्या कहकर पुकारते थे? तो मंत्री मास्टर लेखक को आनंदा कहकर पुकारते थे। ग्यारहवां जूझ कहानी मुख्यतः लेखक की किस प्रवृत्ति की को उजागर करती है? तो ये किसको करती है? संघर्षमय प्रवृत्ति को उजागर करती है। बारहवां है, ईख से गुड़ ज़्यादा निकल निकले इसीलिए गांव में अन्य किसान क्या करते थे? तो इसीलिए गांव के अन्य किसान ईख की खेती में ज़्यादा दिन रहने देते थे। इसके बाद में नेक्स्ट है तेरह, तो थर्टीन है, कागज़ और पेंसिल ना होने पर लेखक कविता कैसे लिखता थे? तो लेखक कविता कैसे लिख देते थे? तो छोटे टुकड़े से भैंस की, लकड़ी के छोटे टुकड़े से भैंस की पीठ के ऊपर लिख दिया करते थे। इसके बाद में अगला है चौदहवां, सिंधु सभ्यता की ईंटों की बनावट का अनुपात क्या था? तो इसका अनुपात क्या था? चार अनुपात दो अनुपात एक। पंद्रह, सिंधु सभ्यता की खुदाई से प्राप्त गेहूं का रंग कैसा है? तो गेहूं का रंग कैसा है? काला है। सोलह, सिंधु सभ्यता की खुदाई से प्राप्त नर्तकी की मूर्ति अब किस संग्रहालय में है? तो ये किसमें है? दिल्ली के राष्ट्रीय संग्रहालय में है। इसके बाद में अगला है सत्रह, तो सेवनटीन है, मोहनजोदड़ो के वास्तुकला की तुलना किस नगर से की गई है? तो ये किससे की गई है? चंडीगढ़ से। अठारह है, सिंधु घाटी की सभ्यता में कौन से फल उगाए जाते थे? तो इसमें कौन से फल उगाए जाते थे? अंगूर फल उगाए जाते थे। नेक्स्ट है उन्नीस, मोहनजोदड़ो नगर कितने हजार साल पुराना है? तो ये चार हजार से पाँच हजार साल पुराना है। नेक्स्ट है बीस, मोहनजोदड़ो से प्राप्त महाकुंड की लंबाई, चौड़ाई व गहराई कितनी है? तो इसकी लंबाई ग्यारह दशमलव अठासी मीटर चौड़ाई है, नहीं ग्यारह दशमलव अठासी मीटर चौड़ाई व गहराई दो सौ तैंतालीस मीटर है। नेक्स्ट है इक्कीस, मोहनजोदड़ो की गलियां तथा घरों को देखकर लेखक को किस प्रदेश का ख्याल आया? तो ये किसका आया? तो राजस्थान का ख्याल आया। नेक्स्ट है बाईस, तो अजय घर में तैनात व्यक्ति का क्या नाम था? तो इसका नाम क्या था? अली नवाज था। उसके बाद में नेक्स्ट हम लोग चलते हैं अगले उसके ऊपर, तो अगली इकाई है हमारी सिक्स, ठीक है, तो छठवीं इकाई और हम देख लेते हैं। तो ये है अभिव्यक्ति और माध्यम। इसमें पहला क्वेश्चन है हमारा, सही विकल्प चुन करके लिखिए और टीवी पर प्रसारित खबरों में सबसे महत्वपूर्ण है, तो कौन सी है? तो इसमें विजुअल भी है, वाइट भी है, नेट भी है, यानी उपर्युक्त सभी। दूसरा है रेडियो समाचार की भाषा ऐसी हो, तो इसकी भाषा कैसी हो? जिसमें आम बोलचाल के शब्दों का प्रयोग किया गया हो। उसके बाद में अगला है हमारा तीसरा, तो तीसरा है वर्तमान छापा खाना का आविष्कार हुआ, तो ये वर्तमान छापे खाने का आविष्कार कहाँ हुआ? चीन में हुआ। चौथा रेडियो माध्यम है, तो रेडियो कैसा माध्यम है? तो ये श्रव्य का माध्यम है।
पांचवा है, भारत में पहला छापाखाना खुला, तो ये भारत में पहला छापाखाना कब खुला? पंद्रह सौ छप्पन में। छठवां है, पत्रकार के प्रकार होते हैं, तो पत्रकार के कितने प्रकार होते हैं? तीन। सातवां है, इनमें से पत्रकार का प्रकार नहीं है, तो इनमें से पत्रकार का प्रकार कौन नहीं है? संवाददाता। उसके बाद में नेक्स्ट है हमारा आठवां, समाचार लेखन की शैली है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा? कैसी है? उल्टी पिरामिड शैली है। नाइन्थ है, संवाददाताओं के बीच काम का विभाजन कहलाता है, तो ये क्या कहलाता है? बीट कहलाता है। उसके बाद में अगला है दसवां, विशेष लेखन की सूचनाओं के निम्न में से है, तो ये किसमें से है? तो इसका आंसर हो जाएगा साक्षात्कार। ग्यारहवां है, रेडियो नाटक के लिए कहानी का चुनाव किन बातों पर निर्भर होता है? तो ये किन पर होता है? कहानी की अवधि ज़्यादा ना हो। नेक्स्ट है बारहवां, रेडियो नाटक में निम्न में से क्या अनिवार्य है? तो इनमें से क्या अनिवार्य है? संवाद अनिवार्य है। इसके बाद में अगला है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो पहला है, भारत में पहला छापाखाना में खुला, तो ये कहाँ खुला? तो इसका आंसर हो जाएगा गोवा में खुला। ठीक है, उसके बाद में अगला है हमारा दूसरा, मुद्रण की शुरुआत में हुई, तो ये कहाँ हुई? चीन में हुई। उसके बाद में नेक्स्ट वर्तमान छापाखाना की शुरुआत में हुई, तो ये कहाँ हुई? गुटेनबर्ग में हुई। चौथा, उल्टा पिरामिड शैली का हिस्सों में बांटा जाता है, तो ये कितने हिस्सों में बांटा जाता है? तीन। उसके बाद में अगला है पांचवा, तो पांचवा है समाचार लेखन के प्रकार हैं, तो समाचार लेखन के कितने प्रकार हैं? छह। उसके बाद में अगला है छठवां, समाचार लेखन पिरामिड शैली है, तो ये कैसी पिरामिड शैली है? उल्टा। सातवां है संपादक के नाम पत्र स्तंभ को प्रतिबिंबित करता है, तो इसको क्या प्रतिबिंब करता है? जनमत। आठवां है एक सफल साक्षात्कारकर्ता में होना चाहिए, तो इसमें क्या होना चाहिए? तो पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए। नेक्स्ट है नाइन्थ, स्तंभ लेखन लेखन का प्रमुख रूप है, तो ये कैसा है? तो इसका आंसर हो जाएगा विचारा विचार परक। दसवां है संपादकीय को की आवाज़ माना जाता है, तो किसकी आवाज़ माना जाता है? आम जनता की। उसके बाद में अगला है हमारा ग्यारहवां, तो ग्यारहवां है कविता की अनजानी दुनिया का उपकरण है, तो ये क्या है? छंद व मुक्तक छंद। बारहवां है कहानी का केंद्रीय बिंदु होता है, तो क्या होता है? कथानक। नेक्स्ट है सही जोड़ी बनाइए, तो इंटरनेट की शुरुआत तो ये कब हुई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर। नेक्स्ट है भारत में इंटरनेट, तो ये कब आया? उन्नीस सौ पंचानवे। नेक्स्ट है पत्रकारिता का पहला दौर, तो ये कब हुआ? 1826। नेक्स्ट है मुद्रित माध्यम की विशेषता, तो ये क्या है? शब्दों का स्थायित्व। नेक्स्ट है विशेष रिपोर्ट का प्रकार, तो इसे हम क्या कहते हैं? इंडेक्स। उसके बाद में अगला है एक शब्द और एक वाक्य में उत्तर दीजिए, तो जो हमारा पहला है वो है रेडियो के समाचार की कौन सी संरचना शैली होती है? तो ये कौन सी होती है? उल्टा पिरामिड शैली होती है। दूसरा है एच टी एम एल का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका मतलब है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तीसरा, मुद्रित माध्यम की प्रमुख विशेषताएं क्या है? तो ये क्या है? छपे हुए शब्दों का स्थायित्व होना। चौथा है डेडलाइन किसे कहते हैं? तो समय सीमा के। पांचवा, उल्टा पिरामिड शैली के कौन कौन से हिस्से हैं? तो ये कौन कौन से इस शैली के तीन हिस्से हैं। उसके बाद में छठवां है लाइव क्या है? तो किसी घटना का ज्यों का त्यों प्रत्यक्ष वर्णन लाइव कहलाता है। सातवां है समाचार लेखन के कितने प्रकार हैं? तो इसके छह प्रकार हैं। आठवां है पत्रकारों के तीन प्रकारों के नाम लिखिए। तो कौन कौन से? जैसे पूर्णकालिक, अंशकालिक और प्रीफ्रीलांसर। उसके बाद में नेक्स्ट है नाइन्थ, कौन सा स्तंभ जनमत को प्रतिबिंब करता है? तो इसका आंसर हमारा क्या आ जाएगा? स्तंभ लेखन विचार परक लेख का प्रमुख रूप है जनमत को प्रतिबिंबित करना। इसके बाद में नेक्स्ट है दसवां, बीट क्या है? लिखिए। तो जो कंप्यूटर तथा अंकीय संरचना में प्रयुक्त सूचना की आधारभूत इकाई को क्या कहते हैं? बीट या बिट कहते हैं। जैसे वो बाइनरी ऑपरेशन होता है ना, जीरो और वन, ये इस हमारे ऑफ बिट ऑन बिट, ये बिट कहलाते हैं। ग्यारहवां है कविता के संबंध में प्ले विद द वर्ड किसने कहा? तो ये किसने कहा? डब्ल्यू एच आर्डन ने। नेक्स्ट है कविता के लिए चित्र भाषा का किसने जोर दिया? तो किसने दिया? राफेल ने। उसके बाद में अगला है हमारा और आ, सब सत्य सत्य पांचवा, इंटरनेट अंतरक्रियात्मक और सूचनाओं का विशाल भंडार है, तो ये कैसा सत्य है। दूसरा, भारत में छापाखाना की शुरुआत मिशनरियों की पुस्तक प्रकाशित करने के लिए खोला गया, तो ये कैसा सत्य है। तीसरा, मुद्रित भाषा की विशेषता अलिखित भाषा का विस्तार है, तो ये कैसा है? असत्य है। चौथा है मौखिक भाषा अनुशासन की मांग करती है, तो ये कैसा है? असत्य है। पांचवा है रेडियो मुख्यतः एक रेखीय माध्यम है, तो ये कैसा सत्य है। छठवां है उल्टा पिरामिड शैली को तीन भागों में बांटा गया है, तो ये हमारा कैसा सत्य है। सातवां है रेडियो और टीवी की भाषा में कठिन शब्दों की बहुलता होती है, तो ये कैसा असत्य है। आठवां भारत में कंप्यूटर शिक्षा बढ़ रही है, तो ये कैसा सत्य है। नाइन्थ है बीबीसी, सीएनएन और वॉशिंगटन पोस्ट विश्व के प्रमुख शहरों के नाम है, तो ये कैसा असत्य है। दसवां है पत्रकारों के पांच प्रकार होते हैं, तो ये भी कैसा असत्य है। ग्यारहवां पत्रकारिता लेखन की भाषा सरल होती है, तो ये कैसा सत्य है। उसके बाद में बारहवां है समाचार लेखन के सात प्रकार होते हैं, तो ये कैसा असत्य है। तेरहवां है नाटक की मूल विशेषताएं समय का बंधन है, तो ये हमारा कैसा हो जाएगा? असत्य है। चौदह है नाटक के आंदोलन के विकास में रेडियो नाटक की कोई भूमिका नहीं है, तो ये कैसा हमारा असत्य है। उसके बाद में अगला है लघु उत्तरीय प्रश्न, तो आप लोग अगर कमेंट करोगे तो लघु उत्तरीय प्रश्न हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। मिलते हैं ऐसी अगली वीडियो में। उसके और जो बाकी के टॉपिक हैं उनमें ऑब्जेक्टिव नहीं है, हम लोग केवल ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव वाला पोर्शन देख रहे थे। तो ये पत्र लेखन वगैरह ये सब है, अगर आप कमेंट करोगे तो ये भी हम आपको एक्सप्लेन कर देंगे।
आपको वीडियो को देखते रहना है, ठीक है, और कमेंट करते रहना है ताकि हम आपको और भी अच्छा दे पाएँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you, bye, take care.